हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to meri saheli Samaa digital पर meri saheli में आप सबको बहुत बहुत खुशामदीद। मैं हूं आपकी सहेली बुशरा खान
और मैं हूं आपकी सहेली राबिया शाहिद।
और हम ये सहेलियां फिर से मिलने आई हैं कैमरे के उस पर बैठे तमाम नाजरीन, व्यूअर्स और सहेलियों को। तो चलिए आइए इस प्रोग्राम का हिस्सा बनिए लाइव कॉल्स के ज़रिए। टीवी स्क्रीन पर दिए गए नंबर को इस्तेमाल कीजिए, कॉल्स कीजिए और तो और मैसेजेस कीजिए, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो बहुत इन्फॉर्मेटिव है। हर घर की कहानी है समहाउ, ये भी कहा जा सकता है। और जब आप सुनेंगे तो हो सकता है कि आप इसको अपने साथ एसोसिएट भी कर सकें और कोई आपके पास किस्सा हो, एक्सपीरियंस हो जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो बताइए राबिया, आज का हमारा टॉपिक क्या है?
जी बिल्कुल बुशरा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम बात करने वाले हैं रिलेशनशिप फेलियर्स और cheating पार्टनर्स की। और जैसा कि अभी आपने कहा कि बहुत से लोग मेरे ख्याल में इस चीज़ से रिलेट करेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं लोग इस सिचुएशन से गुजरे होते हैं। और जैसा कि कहा भी जाता है कि relationships are like a roller coaster of ride, कभी ऊपर कभी नीचे। लेकिन जब हम बात करते हैं cheating की और रिलेशनशिप फेलियर्स की तो ये रोलर कोस्टर राइड थोड़ी ज़्यादा ही थ्रिलिंग हो जाती है।
राइट,
और अक्सर लोग रिलेशनशिप्स में सीरियस नहीं होते और एक टाइम पे कई कई रिलेशनशिप्स में होते हैं। तो क्या दोनों जेंडर्स इस चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं?
बिल्कुल,
और रिलेशनशिप्स आखिर फेल क्यों होते हैं? Why cheating has become a part of every relationship and why people are even normalizing it? और हम इसके साथ साथ बात करेंगे टीनेजर्स और उनकी इन्फैचुएशन की कि जब पहला प्यार होता है तो लगता है कि दुनिया ही बदल गई, लेकिन जब वही पहला प्यार ब्रेकअप में बदलता है तो लगता है दुनिया ही ख़त्म हो गई।
पहला प्यार,
तो हम इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे और ये भी जानेंगे अपने आज के एक्सपर्ट से कि इस चीज़ का लोगों पर इमोशनली, मेंटली और फिजिकली क्या इम्पैक्ट पड़ता है।
बिल्कुल ठीक बात की। जो आपने पहले प्यार की बात की टीनेजर्स की, वो वाकई it either takes you to the high right और either brings you down and shatters your world, क्योंकि वो एज ही बहुत अच्छी होती है। बिल्कुल ठीक बात की।
यस,
आज हम बात कर रहे हैं रिलेशनशिप फेलियर्स की, cheating, cheating कैसे स्टार्ट हो जाती है, why cheating is compulsory in any relationship. लेकिन इससे पहले प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको मिलवाते चलूँ आज हमारे साथ जो स्पेशल गेस्ट हैं, आज हमारे साथ है mister Qasim Ali Shah. He is an educationist, public speaker and motivational speaker. अस्सलाम वालेकुम सर, welcome to meri saheli.
वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया।
Thank you. और उसके साथ हमारे साथ है जी साबका chief justice Lahore high court mister Anwar ul Haq. Also he is currently leading as a head wing of reconciliation ask, आओ सुलह करवाएं, तो इनसे भी बहुत बात करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम, welcome to meri saheli.
Thank you very much, बहुत शुक्रिया।
उसके साथ हमें ज्वाइन करेंगे कुछ ही देर पे ऑडियो लिंक और वीडियो लिंक्स पे doctor Shabana Mufti. She is a life coach, trainer, expert और तो she is a gynaecologist. उसके साथ साथ हमें ज्वाइन करेंगे Iram Saeed, she is also life coach and trainer. इन दोनों हमें ज्वाइन करेंगे यूएस से। Thanks once again. तो जी सबसे पहले मेरा सवाल है सर आपसे, मुझे ये बताइए, जब हम बात कर रहे थे रिलेशनशिप फेलियर्स की, इमोशनल रिलेशनशिप्स जो ब्रेक होते हैं, उनमें जो धोखा मिलता है, आखिरकार कसूर किसका होता है, कसूरवार कौन होता है?
देखिए जी, एक तो ये इस तरह का टॉपिक जो आपने सेलेक्ट किया है, मैं आपको अप्रिशिएट करूँगा, क्योंकि इस तरह के टॉपिक्स आज की जो जनरेशन है, जो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रही है, कॉलेजेस में पढ़ रही है, उनके साथ इस तरह के मौज़ूआत पे बात ही कोई नहीं कर रहा, और हमारे पढ़ाने वाले भी इन सारे मज़ामीन के लिए प्रिपेयर नहीं हैं। दुनिया में एक टर्म 1991 से मुतारिफ़ हुई बाकायदा एक सब्जेक्ट के तौर पे। उस टर्म को इमोशनल मैनेजमेंट कहते हैं, इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं। उससे पहले इस शक्ल में नहीं थी। दुनिया में ज़हानत सिर्फ़ और सिर्फ आईक्यू के शक्ल में थी कि किसी का लॉजिक कितना अच्छा है, किसी का कह लीजिए रैशनैलिटी और रीजनिंग कितनी अच्छी है।
राइट,
और ज़हानत को इमोशंस की शक्ल में, इमोशंस के साथ जोड़ के डैनियल गोल्डमैन ने दुनिया में बयान किया, और उसने कहा कि इंसान की जो पूरी ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी का 85% फेलियर या सक्सेस, उसका ताल्लुक उसके ईक्यू के साथ होता है, इमोशनल कोशंट के साथ होता है। यानी लॉजिक रीजनिंग अपनी जगह पे, लेकिन अगर वो जज्बाती तौर पे मजबूत नहीं है, उसको पता नहीं है कि मैंने इमोशंस जैसी एनर्जी जो कि बड़ी ताकतवर एनर्जी है, कहाँ लगानी है, कहाँ नहीं लगानी, कहाँ बचा के रखनी है, कैसे सेव करनी है, कैसे चैनलाइज करना है, ये पूरा एक सब्जेक्ट मुतारिफ़ हो गया। दुनिया की पहली किताब इमोशनल इंटेलिजेंस पे ये किताब जो डैनियल गोल्डमैन ने लिखी, इसको बाइबल ऑफ इमोशंस कहते हैं, यानी इससे बड़ी किताब कोई नहीं। अब ये बताती ये है कि जिस तरह हमारा वक्त के साथ साथ फिज़िकल स्ट्रेंथ बढ़ती है, जिस तरह हमारी दुनिया को देखने का एक मैच्योरिटी, एक ज़ाविया नज़र वक्त के साथ साथ इम्प्रूव करता है, इसी तरह हमारी जो हमारा ईक्यू होता है वो भी वक्त के साथ साथ बिल्ट होता है। मैं आपको बताता चलूँ कि ये किसी के साथ अटैचमेंट होना, ब्रेकअप हो जाना, टूट जाना, ये बड़ा नेचुरल है।
राइट,
इसको हम बड़ा को मैग्नीफाई करके को बहुत बड़ी कहानी स्टोरी की शक्ल आज के ज़माने में नहीं दे सकते। ये ज़िंदगी का पार्ट एंड पार्सल है। ये बिल्कुल ऐसी जैसे एक गाड़ी घर से निकली है तो उसने उसके टायर्स ने घिसना है, उसको कुछ अरसे बाद ट्यूनिंग की ज़रूरत पड़नी है।
हम्म
आपकी ज़िंदगी के, आपकी शख्सियत, आपका माइंड, आपके इमोशंस, आपकी ज़ात, उसकी तकमील इस तरह के कामों से होती है। ये बड़ा फितरती है कि कुदरत ने मेल फीमेल में एक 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 नेचुरल एक रखा है, एक ऐसी सलाहियत रखी है जिसकी वजह से ये अट्रैक्ट करते हैं, और उसमें किसी ऐसे ताल्लुक का बनना जो कल को पूरा ना हो सके, मल्टीपल रीजंस हैं। हम क्यों मुर्द इल्ज़ाम ठहराएं किसी एक को कि मेल रीज़न है, फीमेल रीज़न है? सोसाइटी में बड़े चैलेंज है। आज भी आपकी सोसाइटी जो है वो ज़ात बरादरियों को डिस्कस कर रही है, ख़त्म नहीं हुई। आज भी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो कहती हैं हम बाहर फैमिली से कर ही नहीं सकते। आज भी ऐसे लोग हैं जो कहते हैं जी ये ख़ानदान से बाहर हमारी कोई शादी नहीं होती। और आज भी ऐसे लोग हैं जिनका चैलेंज ये है कि जी हमारा जो सेक्ट है वो कुछ और है, इनका कुछ और है।
हम्म।
तो मल्टीपल फैक्टर्स हैं इसमें, बेशुमार चीज़ें हैं जो चलते चलते आखिर वक्त के साथ वाज़ेह होता है कि ये चैलेंज आ गया।
लेकिन सर आपको क्या लगता है कि रिलेशनशिप्स में मर्द ज़्यादा cheating करते हैं या ख़वातीन?
देखिए, जो वर्ड cheating है ना, ये बड़ा एक एक्सट्रीम एक नेगेटिव वर्ड है।
वर्ड है।
इस cheating को अगर एक्सट्रीम पे रखें और ट्रस्ट को भी एक एक्सट्रीम पे रखें, ये दोनों एक्सट्रीम्स हैं। मेरा ये कहना है ये फाइव टेन परसेंट है, ये एक्सट्रीम जो है ना दोनों, नाइन्टी परसेंट ग्रे एरिया है।
जी।
वो ग्रे एरिया जो है ना वो है सिचुएशंस, वो एक सी रहती नहीं है। ये दुनिया में दो लोगों का साथ एक सा रह ही नहीं सकता। खुदा बंदे का साथ एक सा नहीं रह सकता, ईमान की कैफियत एक सी नहीं रह सकती। मतलब अल्लाह के रसूल के पास वो सहाबी आके कहते हैं कि हमारी ईमान की कैफियत आपके पास बैठ के कुछ और होती है और जब उठते हैं तो और होती है। इंसान वक्त के साथ साथ बदलता है, हालात बदलते हैं, सिचुएशंस बदलती हैं। हाँ, अगर कमिटमेंट है और साथ चलना है तो एक तो आप तो डिस्कस करें शादी से पहले। मैं कहता हूँ जब शादियाँ हो जाती हैं तो जज साहब आपको बताएंगे क्या क्या चैलेंज आते हैं, उसमें कितनी बड़ी रेशो है। आपके पिछले तीन साल में रिकॉर्ड सारा हाई कोर्ट का बताता है कि सारे रिकॉर्ड पिछले ब्रेक हो गए हैं, इतना ज़्यादा खुला, इतनी ज़्यादा डिवोर्स हो रही हैं।
राइट, बिल्कुल बिल्कुल
यानी आप तो कह रहे हैं cheating, Marriage शादी होने के बाद जिस पे करोड़ों रुपए का खर्चा आया है, जिस पे इतने लोग
सही। हम्म,
उसके बाद भी हो जाती है जी।
गवाह हैं, जिस पे इतनी इन्वेस्टमेंट हुई है, जिसमें आखिरकार निभा हो गया, चल पड़ी, छः महीने के बाद अलहदगी हो जाती है।
बिल्कुल, हाँ, निबाह हो गया, बिल्कुल। ये यही तो एक ट्रॉमास है। मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं टीनेजर्स की, अब आप देखिए वो जो एक कच्ची उम्र है और उस वक्त एक इमेच्योर माइंड होता है, तो जब बच्चा या कोई भी बच्ची एक रिलेशनशिप में आ जाती है या कोई क्रश हो जाता है उसको, या जैसे कहते हैं इमोशनली कनेक्ट हो जाती है किसी से, प्यार हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, व्हाट्सएवर उनके टर्म्स में, लेकिन कुछ अरसे बाद ख़त्म हो जाता है, बबल बर्स्ट हो जाता है, वो इमोशनल कनेक्शन टूट गया, डिटैच हो गया, तो उसके बाद किस क्या होता है, किस तरह इमोशनली ब्रेक हो जाता है बच्चा? और स्पेशली लड़कियों की बात करती हूँ, फीमेल टीनेजर्स, वो इमोशनली अपने आप को किस फेज़ में देखती है जब वो इस रिलेशनशिप से निकलती है, इस फेज़ से निकलती हैं? और इतनी कम उम्र में आप रिलेशनशिप्स के ब्रेकअप्स लेके बैठे हुए, जबकि you have so much more to do for life, तो उसको आप कैसे देखते हैं अपने नज़रिए से?
अच्छा, ये कोई ऐसा नहीं है कि आज के दौर में हम इसे कम उम्री कहें। इंसान जब से दुनिया में आया है ये जज्बा उसके साथ पहले दिन से जुड़ा हुआ है। जहाँ बलोगत आती है, हार्मोनल चेंजिंग्स आती हैं, इंसान के अंदर ये नीड कि मेरी ज़िंदगी में कोई पार्टनर होना चाहिए और आखिरकार तो किसी ने शामिल होना ही है ज़िंदगी का साथी बन के, तो उसके लिए जो सामने दुनिया मौजूद है वो किसी ज़माने में, हाँ ये फ़र्क जो पड़ा है कम्युनिकेशन का फ़र्क पड़ गया, इबलाग आसान हो गया, अवेलेबिलिटी कम्युनिकेशन के गैजेट, सामान, टेलीफोन, ये सब चीज़ें बड़ी आसान हो गई हैं।
हम्म,
ये मोहब्बतें हमारे ज़माने में थी, हमारे बुज़ुर्गों के ज़माने में थी। उनके गाने देखें तो वो कबूतर और ख़त के साथ जुड़े हुए थे। आज जो है वो रिंगटोन के वर्ड आ रहे हैं गानों में, आज आ रहा है मैसेज की शक्ल, आज आ रहा है जनाब टिकटॉक, आज ये सारा मॉडर्न गैजेट्स आ गए।
थिंग्स चेंज, यस।
सो जो अफेक्ट है वो ब्रेकअप का, किसी रिलेशन के ख़त्म होने का, वो दोनों पे है। ये मैं वाज़ेह कर दूँ, इसमें सिर्फ हम ये नहीं कह सकते फीमेल्स पे होता है मेल्स पे नहीं होता, दोनों पे उसका इफेक्ट पड़ता है। और ये इफेक्ट जो है इसका सबसे बड़ा जो कह लीजिए इफेक्ट है वो इमोशंस पे है जी। बंदा इमोशनली डिस्टर्ब हो जाता है, लेकिन ये एक बबल होता है, याद रखिएगा। इमोशन love या रिलेशनशिप का भी एक बबल है जो फटता है, एक नया बबल बनता है जो ब्रेकअप का बबल है, और उसने भी पक्का नहीं रहना होता, हमेशा नहीं रहना होता।
राइट।
नेचुरल कुदरत ने हमारे अंदर कुछ वॉल्व्स रखे हुए हैं जिसके ज़रिए हमारा कथारसिस हो जाता है।
हम्म।
यानी ये कभी नहीं हो सकता हम ये कहें कि जनाब किसी को मोहब्बत हुई थी, वो तब का पागल है और चालीस साल गुजर गए, तीस साल गुजर गए। नेचर ने हीलिंग रखी हुई है, वो रिश्तों में रखी हुई है, लाइफ में रखी हुई है। आप एक जिम्मेदारी है, अगली जिम्मेदारी आपके पास आ जाती है, आपने जीना है, आपने आगे बढ़ना है, आपने अपनी ज़िंदगी की जिम्मेदारियों को निपटाना है, आखिर जॉब पे जाना है, काम पे जाना है, वहाँ से काम मिलना है, असाइनमेंट्स हैं, पहली को सैलरी मिलनी है, किसी ने काम कारोबार चलाना है।
राइट।
वो जो नेचुरल हीलिंग का प्रोसेस है वो उसमें बड़ी ताकत है जी। और इमोशंस, इस पे मुख्तलिफ तरह की रिसर्च हैं। एक रिसर्च ये कहती है कि जो इमोशंस हैं वो अठारह माह के अंदर टोटली उसमें वो चेंज आ जाता है जी, टोटली।
चेंज आ जाता है।
दूसरी रिसर्च तो जो मॉडर्न जो है चीज़ें वो मतलब थ्री मंथ्स में चेंज आ जाता है जी, थ्री विद इन थ्री मंथ्स। अब इसमें एक आप, आप अभी तो नहीं, मैं चाहूँगा आप जज साहब को भी शामिल कीजिए, लेकिन एक सवाल हम दोनों से ज़रूर पूछिए कि इस तरह की सिचुएशन में क्या करना चाहिए। ये हमारे तो बच्चे और बच्ची हैं ना जी, मेरे अपने बच्चे जो हैं यूनिवर्सिटी अब जाने लग पड़े हैं, बड़े हो गए हैं बच्चे, हमारे बच्चों को, आने वाली नस्ल को ऐसा क्या करना चाहिए? हमारा विजडम यहाँ काम आ सकता है कि ब्रेकअप हो, इमोशनली डिस्टर्ब हो, उस हालत में क्या करना चाहिए?
ये ये क्वेश्चन है मेरा और हमारा बिल्कुल बिल्कुल। तो how to overcome, yes yes, बिल्कुल ठीक बात की आपने। मुझे भी ये बताइए कि जब हम बात करते हैं रिलेशनशिप्स की, और आपका तो रिकन्सिलेशन एक प्रॉपर फाउंडेशन है जिसमें आप आओ सुलह करवाएं, और मेरे ख्याल से मोर देन थ्री थाउजेंड केसेस अब तक आप डील कर चुके हैं ऑफ द रिकॉर्ड प्राइवेटली।
जी
तो जब आपके पास कपल्स आते हैं या कोई टीनेजर वाला कपल अब तक आपके पास कोई आया है जिनकी चले हम कह सकते हैं सपोजिटली शादी हुई हो, अगर रिलेशनशिप रहा हो, तो उसको आप शेयर कीजिए एक्सपीरियंस।
जी, मेरा जो अभी थैंक यू वेरी मच, आपने इस सारे सब्जेक्ट पे मुझे भी इनवाइट किया। इसमें असल तो एक्सपर्ट इस पे शाह साहब हैं, हम इनसे हमेशा गाइडेंस लेते हैं, क्योंकि वो जो फाउंडेशन जहाँ मैं बैठ के ये रिकॉन्सिलिएशन का प्रोसेस करता हूँ, जहाँ कपल्स को हम इनवाइट करते हैं, वो फाउंडेशन Qasim Ali Shah फाउंडेशन ही है।
बिल्कुल। जी। हम्म।
और वहाँ पे बहुत ज़रूरत पड़ती है हमेशा सबके विजडम को बार बार इन्वोक करने की। असल जो आ, मैंने देखा है अभी जो इस वक्त आपका करंट इशू है वो ये है कि आपका जो टीन एज है, सारा टीन एज ग्रुप हमारा, वो सारा तो इस वक्त वो जो कैरियर मेकिंग है उसके अंदर इन्वॉल्व है बहुत ज़्यादा।
हम्म।
और हम लोग हर लेवल पे ये समझते हैं कि ये बच्चे जो हैं ये ज़रा बड़े हो जाएंगे तो फिर इस तरह की एक्टिविटीज़ में आएंगे। एक्सपेक्ट भी नहीं करते, आप भी नहीं एक्सपेक्ट करते, और टाइम भी नहीं होता किसी के पास।
राइट,
आपके पास अपने वो जो स्कूल और कॉलेज की जो कमिटमेंट्स हैं और यूनिवर्सिटी की, उसमें से निकलना मुश्किल होता है।
बिल्कुल ठीक।
और उसका जो साइड इफ़ेक्ट आ रहा है वो ये है कि शादियाँ लेट हो रही।
ये बहुत बड़ा एक इम्पॉर्टेंट बात जो है, हमें इस पे गौर करना चाहिए कि इस वक्त थर्टी फाइव तक एज में शादियाँ नहीं हो पा रही।
शादियाँ लेट, हाँ। एक तो रिसर्च के मुताबिक एक करोड़ तक की जो आबादी है पैंतीस साल की जो ख़वातीन है, they are unmarried and looking for potential partner.
जी जी हाँ, और इसी तरह से एक और इंतहा भी इसमें है, उसको भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, उस पर भी आपको ज़रूर कोई प्रोग्राम करना चाहिए सेपरेटली। वो है जो बहुत ही कम सिनी में शादियाँ हो जाती, जो चाइल्ड Marriage हो जाती है, बच्चियाँ छोटी छोटी होती हैं, उनकी शादियाँ हो जाती।
हम्म बिल्कुल सर, मुझे ये बताएं, जब मैं आपसे बात करती हूँ एडल्ट मैरिजेस की, जब आपके पास कोई ऐसे केसेस आते होंगे मोहब्बत की शादियाँ या कोई रिलेशनशिप है पिछले चार पाँच साल से बहुत इमोशनली, फिजिकली, मेंटली कनेक्टेड एक दूसरे के साथ, लेकिन अगर उनका एंड तक नहीं बनता, वो सेशन उनका इकट्ठे लॉन्ग टर्म नहीं चलता, तो फिर उसके बाद क्या होता है? क्या इमोशनल डिटैचमेंट के बाद फेज़ खुल के आता है और आप उसको किस तरह से रिकनसाइल करते हैं? मैं आपसे भी पूछूंगी ये सवाल, पहले इनसे करते हैं। जी।
मैं इसको जिस तरह मैंने देखा है, चूँकि मेरे पास बच्चे आते हैं, खुद ही अप्लाई करते हैं मुझे, दोनों में से एक स्पाउस को अप्लाई करना पड़ता है कि जी मैं इमोशनली डिस्टर्ब हूँ, मेरी शादी टूट रही है या मेरा रिलेशनशिप ख़राब हो रहा है, मेरी हेल्प करें। और अभी हमने रिसेंटली दो महीने पहले शुरू किया है प्री Marriage काउंसलिंग का एक नया चैप्टर, पहले नहीं था हमारे पास। अब हम प्री Marriage काउंसलिंग पे भी बहुत तवज्जो दे रहे हैं। लोग बात करते हैं और मैं दोनों की बात करवाता हूँ ऑनलाइन।
हम्म
मैं दरमियान में रेफरी के तौर पे बैठा होता हूँ और बहुत से सवाल जो वो आपस में नहीं पूछ सकते बच्चे, और मैं इंसिस्ट करता हूँ कि ये पूछने चाहिए।
रेफरी के, ठीक, आप पूछते हैं। हम्म
मैं उनसे इस तरह करता हूँ कि मैं क्यों ना पूछ लूँ, क्या ये पूछना ज़रूरी नहीं है आपके ख्याल में, तो उससे फ़र्क पड़ता है।
फ़र्क।
लेकिन ये जो आपका आज का सब्जेक्ट है स्पेशली कि आप इसके इमोशनल जो एस्पेक्ट्स हैं ब्रेक ब्रेकअप के, उन पे बात करें तो बहुत ज़्यादा है। जो ख़ास तौर पे बच्ची हैं हमारी, वो बहुत बुरी तरह मुतासर होती हैं।
हम्म
उसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ वुमेन एम्पावरमेंट कोई नहीं है।
हम्म
मेरे पास बच्चियाँ आती हैं जो मैं आपको केसेस हम बता सकते हैं, आप उस पर रिसर्च कीजिए कि बाजू टूटे हुए हैं, कान कटे हुए हैं, नाक ब्लेड से कटी हुई है, और वो बेचारी राज़ीनामा करना चाहती, रिकॉन्सिलिएशन करना चाहती, क्योंकि कई के पेरेंट्स नहीं रहे पीछे, कईयों के भाई हैं वो नहीं रख सकते अपनी बहन को बच्चों समेत।
हम्म
तो वो जो इमोशनल एक बहुत बड़ा वो ट्रामा है जिसके अंदर से वो गुजर रही होती है, वो कंटिन्यू करता है। बाज़ औक़ात वो उस ट्रामा से निकल ही नहीं सकती। हमारे पास कोई टूल्स नहीं है सोसाइटी में कि हमें उस ट्रामा से उसको निकाल सके।
बिल्कुल, कोई सेंटर्स नहीं है, राइट।
हमारे पास कोई सेंटर्स नहीं है, हमारे पास कोई आउटलेट्स नहीं है। उस बच्ची ने बस कुड़ कुड़ के वहीं रहना है।
हम्म
मुझे बाज़ औक़ात बहुत खौफ आता है इस सारी बात के बावजूद कि मैं सुलह कराने के लिए बैठता हूँ इस सत्तर साल की उम्र में और कोशिश करता हूँ सुलह हो जाए। मुझे ख़ुद पंद्रह बीस तलाक़ें करवाना पड़ी, जहाँ पे हमने समझा कि ये अब बहुत ज़्यादा डिज़ास्टर हो सकता है, टॉक्सिक हो गया।
हम्म टॉक्सिक हो गया, टॉक्सिक हो गया, राइट।
हमारे साथ यहाँ पर अभी एक कॉलर मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम जी।
जी क्या सवाल है आपका?
आ, मोहम्मद अबू बकर कश्मीर से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि एक हमने केस देखा है, उसमें आ, औरत जाती है, जाकर शिकायत लगाती है कि आज तक मेरा शौहर मेरे साथ लड़ा नहीं है, ये मेरे साथ मोहब्बत नहीं करता, इस वजह से हमारी लड़ाई नहीं हुई। तो क्या बेहतरीन मोहब्बत के लिए लड़ना भी ज़रूरी होता है?
जी मुझे बताइए।
मैं चाहूँगा कि इसको जज साहब एड्रेस करें क्योंकि ज़्यादा उनका इस पे तो एक्सपोजर बड़ा ज़बरदस्त है
जी ठीक हो गया।
जी
सर का।
जी सर।
जी, मेरा ख्याल है ये जो सवाल इन्होंने किया है, मैं बल्कि यही सवाल जो है जवाब की सूरत में तकरीबन हर टॉक में देता हूँ कि जो मियाँ बीवी नहीं लड़ते उनका ब्रेकअप बहुत ज़रूरी हो जाता है। फिर लड़ना एक एग्जॉस्ट सिस्टम है, एक साइलेंसर सिस्टम है पूरा आपका।
हम्म एग्जॉस्ट सिस्टम है,
अगर आप एग्जॉस्ट नहीं कर रहे, अगर आप आपस में चख चख नहीं हो रही मियाँ बीवी में, तो मुझे बहुत डर लगता है कि ये लोग, ये शादी नहीं
कोई मसला गड़बड़ हो
बिल्कुल
चलेगी।
सकती है।
सही बात।
मैं बाकायदा कह देता हूँ उन्हें, मैं कहता हूँ आप लोग आपस में लड़ो, मेरे सामने बैठ के लड़ लो।
राइट,
और वो पूरे का पूरा हमारा प्रोजेक्ट इस पॉइंट पे बेस करता है कि लोग अपने दिल की भड़ास निकालें।
बिल्कुल ठीक। हम्म
मैं बैठ जाता हूँ, मैं उनका सारा गुस्सा अपने पे सह लेता हूँ। मैं कहता हूँ मेरे पे गुस्सा निकालो, मेरी तरफ मुंह करके आप बात कर रहे हैं, लेकिन आप अपना गुस्सा निकालो।
हाँ राइट, ज़रूर वेंट आउट करना बहुत ज़रूरी है।
जो लोग, जो मियाँ बीवी नहीं लड़ते, लड़ाई ही मियाँ बीवी के एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप की ज़मानत।
It's interesting right? हाँ क्यों राबिया,
तो शाह साहब आप क्या कहेंगे, आपके पास इस तरह के कपल्स आते हैं कि मेरी बीवी मुझसे नहीं लड़ती या मेरा शौहर मुझसे नहीं लड़ता, तो
ये भी एक प्रॉब्लम है।
अच्छा, बज़ाहिर ना देखें, आइडियल को ना हमने एक डिफाइन ये किया हुआ है, एक फ्रेम बनाया हुआ है हर बंदे ने माइंड में कि जिस रिलेशन में कोई लड़ाई नहीं है वो रिलेशन बिल्कुल ठीक है।
मुझे शादी,
ऐसा बिल्कुल नहीं है।
अपोजिट।
इख्तलाफ होना, सोच का इख्तलाफ होना, नज़रिए का इख्तलाफ होना, पसंद नापसंद में फ़र्क होना, प्रायोरिटीज़ में फ़र्क होना, सबसे बढ़ के मुख्तलिफ शख्सियत होना, एक दूसरे से इतना मुख्तलिफ होना। देखिए मुख्तलिफ होगा तो जानेंगे ना, जिस जगह को आपने देखा है, जिस जगह को एक्सप्लोर कर लिया है, जिसको आपने जान लिया है और आपको फाइनली पता लग गया है कि ये ये है, कहानी तो ख़त्म हो गई।
हम्म
जिसको जानना पड़े, जिससे पूछना पड़े, जिससे आर्ग्यू करना पड़े, ये रिलेशन का हुस्न है। देखिए ख़तरनाक चीज़ क्या है, मैं वाज़ेह करूँ, रिश्ता बनाना, उस बनाने के बाद उसको निभाना और चलाना, ये एक सलाहियत है। काश कि ये पूरी हमारी जो नई नस्ल है ये समझ जाए। ये हमारी ज़िंदगी का, मैं सर सर को से भी सेकंड करवाऊंगा अपनी बात को, कि हमारी ज़िंदगी का निचोड़ है कि ये एक सलाहियत है जिसको पॉलिश किया जा सकता है, और इसमें इसके लिए बर्दाश्त ज़रूरी है, इसके लिए अच्छा लिसनर होना ज़रूरी है, इसके लिए दूसरे की रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है, इस इसके लिए दोनों का मेंटली हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है।
समझ जाए, बिल्कुल
एक अच्छा रिश्ता वो रिश्ता है जिसमें ज़हनी सेहत ठीक रहे, कायम रहे। और मैं फिर कहूँगा कि किसी भी रिश्ते की वजह से, वो शादी से पहले बना है और आखिर उसने शादी तक पहुँचना है, और ये शादी के बाद बन चुका है और चल रहा है, अगर खुदा ना खास्ता एक मरीज़ बन जाता है, बेहतर है कि उस रिश्ते को ख़त्म कर दिया जाए।
राइट,
अच्छा, ये भी आपको बता दूं कि रिलेशनशिप जो होते हैं ना, जो हमारे रिलेशन बनते हैं और वक्त के साथ फिर एक्सप्लोर होते हैं, ये प्याज के छिलकों की तरह होते हैं।
वो हटते जाते हैं, एक नया छिलका, एक नई लेयर, एक नई लेयर। कुछ लोग इतने मजबूत होते हैं कि वो असल नहीं दिखा पाते, उनकी जो असल शक्ल, असल फॉर्म होती है उसके ऊपर इतनी अच्छी मुलमाकारी हुई होती है, इतनी अच्छी कॉस्मेटिक उनकी बनी होती है कि वक्त के साथ साथ मैं वो तमाम सुनने वाले, हमारी जो बेटियां हैं, हमारे जो बच्चे हैं, और आपके साथ दो एक्सपर्ट बैठे बात कर रहे हैं, मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि शुक्र अदा करें अगर पता लग गया।
राइट राइट
अगर वक्त से पहले पता लग गया तो इस पे तो मुबारकबाद बनती है, बजाय कि जी आप मर गए मर गए लुट गए लुट गए जी एक जज्बाती हादसा हो गया। अगर आपको पता लग गया कि इसके साथ चला नहीं जा सकता, और फ़र्ज़ कीजिए कि दो या तीन साल के बाद पता लगा कि नहीं चला जा सकता, तो पूरी ज़िंदगी आपकी अभी भी पड़ी हुई है, उसको बचाया जा सकता है।
बिल्कुल।
आप अभी मंगनी है या कोई रिलेशन है, कोई वादा है और नहीं चला रिलेशन, शुक्र अदा करें, समझ आ गई कि यार इसके साथ नहीं चला जा सकता। मैं आपको एक और बात बताऊं, एक कामयाब रिश्ता चलते चलते शादी में कन्वर्ट हुआ, इतनी लर्निंग नहीं है जितनी ब्रेकअप में लर्निंग है। तारीख में ये किताबों में बात लिखी हुई है, जाके पढ़िए नेपोलियन हिल की किताब, उसमें पूरा एक चैप्टर है इस पे।
हम्म
उसने कहा तारीख की जितनी क्रिएटिविटी है, जितने बड़े काम हैं, वो टूटे दिल वालों ने किए।
सर अगर लर्निंग है तो फिर लड़कियां इतना इमोशनली इफ़ेक्ट क्यों होती हैं? नॉट इवन इमोशनली, मेंटली भी और समटाइम्स सोशली भी उनके ऊपर इतना इम्पैक्ट पड़ता है कि वो अपने आप पर ना ये चीज़ें हावी कर लेती हैं।
हम्म
अच्छा देखें, ये ना मैं फिर कहूँगा पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। पहली बात तो ये मैं आपको वाज़ेह कर दूँ, जो रिसर्च है मैं आपके सामने रख देता हूँ, उसको गूगल पे अभी हमारे हमारे सुनने वाले इस प्रोग्राम के साथ साथ ज़रा सेकंड चेक कर लें। दुनिया में जो एवरेज एज है औरत की ज़्यादा है, मर्द की कम है। जो स्ट्रेस चैलेंज बर्दाश्त करने की सलाहियत औरत की ज़्यादा, मर्द की कम है। दुनिया में ये देखा गया कि अगर कपल है और उसमें से फ़र्ज़ कीजिए कि मर्द अल्लाह को प्यारा हो गया, औरत सर्वाइव कर जाती है, बच जाती है। लेकिन अगर फीमेल चली गई है, मर्द नहीं बचता। कुछ ही अरसे के बाद ये सेवेंटी एटी परसेंट लोग बेचारे, आपने बूढ़े बाबे कम देखे होंगे, बूढ़ी माइयाँ ज़्यादा देखी होंगी।
लेकिन आप ये बताएं कि जब हम बात करते हैं रिलेशनशिप्स की, तो लेकिन तब तो मर्दों को देखा गया है कि वो तो इतने सीरियस भी नहीं होते, कमिटेड भी नहीं होते, और औरतें ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड होती हैं।
अच्छा, ये ये फिर कह लीजिए कोई वाकया हो सकता है, एक इनफरादी एक वाकया हो सकता है, इसको जर्नलाइज नहीं किया जा सकता।
तो वो क्या एक एलिमेंट है? औरतों पे ज़्यादा दबाव आ जाता है माशरती।
इसको हम यानी हम हम देखें, आप हम चारों बैठे ना इस वक्त, हमारे सामने एक डैशबोर्ड है जिस पे मुख्तलिफ तरह के बटन्स हैं, हम इसको इतना नहीं बढ़ा सकते कि यही होता है। ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। एक ही वाकया एक के लिए बड़ा नॉर्मल है, दूसरे के लिए जज्बाती हादसा है, तीसरे के लिए उसमें लर्निंग है, चौथा मुमकिन है।
हम्म
मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं, बच्चे मैं आपको ये मैं आपको कंफर्म बता रहा हूँ, पच्चीस साल मुझे पढ़ाते हो गए, जज साहब को चालीस पैंतालीस साल इस काम में, वकालत, जुडिशरी, मैंने ऐसे लोगों की ज़िंदगियाँ बदलती देखी हैं। ब्रेकअप हुआ उसके बाद वो ठीक हो गए, वो कुब्बे।
लेकिन सर आपको नहीं लगता कि नाकाम मोहब्बतें औरतों पर ही ज़्यादा भारी पड़ती हैं?
का कुबे का कुब निकला है। <laughs> नहीं जी, मैं आपको वाज़ेह कर दूं, मैंने कोई देवतासनी नहीं देखी, देवतास देखे हमेशा।
अच्छा।
आप हिस्ट्री निकाल के देख लीजिए, ये जो एक चैलेंज है इमोशनली <laughs> ये ये मैं, मेरी ऑब्जर्वेशन है,
लेकिन आप ये देखिए ना, हम एक एशियन कल्चर सोसाइटी में रहते हैं और अगर हम लोग अपने नॉर्म्स और वैल्यूज़ और कल्चर को देख के चलें और अगर कोई रिलेशनशिप इस तरह से चल रहा हो और अगर ब्रेकअप हो जाता है तो सबसे ज़्यादा प्रेशर, सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो औरत का होता है, वो लड़की का होता है, वो किसी ख़वातीन जैसे ख़वातीन का होता है। आप देखें कि इमोशनली भी वो इतनी मेलो हो जाती है कि वो ट्रस्ट नहीं कर पाती, अपने फ्यूचर गोल्स को कंटिन्यू नहीं कर पाती, कोई और नया रिश्ता नहीं देख पाती सही तरीके से, या वो हील नहीं होती अपने एक्स से और नया जब तक नहीं मिलता, मतलब वो हर तरह से ट्रबल में आती है।
सोशली बहुत ज़्यादा सही बात।
तो ये भी तो एक है ना एस्पेक्ट।
अगेन ये एक इनफरादी केस हो सकता है जी। देखिए मैं फिर दोबारा आपको वाज़ेह करूं, इसमें ऐसे केसेस हैं जिसमें फैमिली साथ बैठती है जो कहती है बेटे कोई मसला नहीं है, ज़िंदगी आगे पड़ी है, हम आगे देखते हैं। चंद दिन पहले बाकायदा इस पर कई लोगों ने ब्लॉग्स लिखे, कॉलम लिखे। इंडिया में एक वाक़या हुआ जी, जैसा भी ये बड़ा मज़े का वाक़या वाक़या ये हुआ है कि किसी घर में एक बच्ची उन्होंने रुखसत की बड़े धूमधाम से और वो नहीं चल सकी शादी। वो बाप को पता लगा कि उसको एक बड़ा मेंटल प्रेशर और उसको एक स्ट्रेस और उसको शदीद एक नफ्सियाती धचका लगा है वहाँ टाइम गुजारने के बाद, वो वापस लिया। उन्होंने पूरे ख़ानदान की जैसे बारात पे और हम सारे फंक्शंस करते हैं, पूरा फंक्शन उन्होंने किया और फंक्शन करके कहा कि बेटे हमें आपकी ज़िंदगी, आपकी सेहत ज़्यादा प्यारी है, आप वापस आ गए हो, हम इस चैप्टर को क्लोज़ करते हैं, ज़िंदगी को आगे देखते हैं।
शादी पे फंक्शन।
मैंने केस खुद देखा मेरे करीबी दोस्तों में से, एक शादी हुई है जी, दोनों मेरे दोस्त हैं, एक साल के बाद बेटा बेटी दोनों आ गए हैं, मेल जो हमारे दोस्त हैं, यानी जो बेटे का वालिद है, डॉक्टर साहब के पास आ गए हैं। उन्होंने आके कहा है कपल ने कि अंकल हम नहीं साथ चल सकते। अब ये देखें, ये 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 एक मार्जिन है जो कुछ जगह पे पैदा होने लग पड़ा। ये जो सोशल प्रेशर्स हैं ये भी मुख्तलिफ जगह पे, मुख्तलिफ कल्चर में, ज़ात बरादरियों में, एक्सपोजर से मुख्तलिफ, एक से नहीं है।
राइट,
सो सुनने वाले, मैं ज़रूर कहूँगा वालदैन से अगर मैं बात करूँ, अपने बच्चों को वो किसी भी, फ़र्ज़ कीजिए किसी हादसे का शिकार हो जाते हैं, किसी चैलेंज का, किसी इमोशनल ट्रामा को फेस करते हैं, फिर भी आपकी बेटी है वो, फिर भी आपका बेटा है, उस पर आप गुड और काटा नहीं मार सकते कि जी ये ठीक है और ये ठीक नहीं है।
जी जी,
आपने फिर भी सीने से लगाना है और उस मुश्किल में से, उस कुएं में जहाँ गिरे हुए हैं उसमें से निकाल के बाहर फिर ज़िंदगी के काबिल करना है। और जो किसी भी चैलेंज का शिकार होते हैं, जैसे हमारी दोनों होस्ट ने कहा कि बाज़ हमारी बेटियाँ बड़ा मुश्किल में चली जाती हैं, इमोशनली डिस्टर्ब हो जाती हैं, साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब हो जाती हैं, सोशली ज़्यादा चैलेंज आता है, जहाँ पर फ़र्ज़ कीजिए कि पता लग चुका है सबको, सबको पता लग गया कि इन दोनों की अब शादी होनी है
हम्म
हम्म।
और अलहदगी हो गई, तो कोई मसला नहीं है, हमें ज़िंदगी को फेस करना है। ये आपके लिए जो पेन आई थी कैंडी है, इसमें भी लर्निंग थी, इसमें भी कोई मसलहत थी, ये भी आपकी शायद वो एक सिविल सर्विसेज में कहते हैं मिड करियर कोर्स आ गया, तो आपने वक्त से पहले एक ऐसा कोर्स कर लिया जो ना यूनिवर्सिटी करवा रही थी, ना कॉलेज करवा रहा था, ना किसी किताब में था, आपका सबक ऐसा आपको मिल
हम्म,
ज़िंदगी ने सिखा दिया।
गया जो आपकी ज़िंदगी भर काम आएगा।
हाँ, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात।
सर अभी हम यहाँ पर रिलेशनशिप फेलियर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन उससे फेलियर से पहले का स्टेप है cheating.
तो cheating के रीजंस क्या हैं और cheating आखिर स्टार्ट कहाँ से होती है?
देखिए, कुछ लोग उनकी तरबियत ऐसी हुई होती है, वो मैनुपुलेटिव होते हैं। कुछ लोगों को मैं आपको एक वाज़ेह कर दूं, मेरा ये थीसिस है, वो सब के सब लोग जो आखिरकार हमें बड़े बुरे लगते हैं, अगर उन पे रिसर्च की जाए, किसी साइकोलॉजिस्ट को बिठा के उनकी पर्सनैलिटी का एनालिसिस किया जाए, उनकी रूट्स को ढूंढा जाए, वो सब काबिल तरस लोग होते हैं।
जी।
हमें गुस्सा आ रहा होता है, हमारा दिल करता है कि उनको एक मुक्का मार दिया जाए, हमारा दिल करता है इनका सर फोड़ दिया जाए। अगर ढूंढा जाए तो किसी को बुरा बचपन मिला है, किसी को बुरे हालात मिले हैं।
हम्म।
सबसे बेटा सबसे बड़ा चैलेंज, कुछ बच्चे तैयार ही एक ऐसे एनवायरनमेंट में होते हैं जहां पर माँ बाप के झगड़े बहुत ज़्यादा हैं। मेरा ये जुमला है, किसी किताब में मैंने इसको लिख दिया, इतना एक बम फटने से नुकसान नहीं होता जितना बच्चे की शख्सियत पे एक क्लैश जो माँ बाप का है, नफरत वाला ताल्लुक है, जिसमें एक मेंटल टॉर्चर है, जिसमें अनसर्टेनिटी है, जिसमें फियर है, वो लड़का या लड़की ये दोनों हो सकते हैं।
हाँ, वो भी इम्पैक्ट करता है। बिल्कुल।
मैं आपको वाज़ेह कर दूं, मेरा थीसिस बिल्कुल ये नहीं है कि जी इसमें हम किसी को जालिम, कोई भी हो सकता है, ये मैन टू मैन ये कैपेसिटी वेरी करती है। एक मैनुपुलेटिव शख्सियत बन गई है, उसके अंदर कमिटमेंट नहीं है, वो एक जगह खड़ा नहीं रह सकता, वो अपने वादे को पूरा नहीं कर सकता। कुछ लोग बीमार होते हैं, ये भी आपको बता दूं, वो रिलेशनशिप की भी बीमारी है, वो बनाते हैं तोड़ते हैं, बनाते हैं तोड़ते हैं, उनके अंदर ये सलाहियत ही नहीं होती।
अभी आप किन उनकी बात करें, मर्दों की या औरतों की?
दोनों में पाई जाती है जी, दोनों में पाई जाती है, ये दोनों में पाई जाती है जी।
दोनों में पाई जाती है, दोनों में इश्यूज हैं। ठीक है।
इसको आप देखें, क्योंकि आपका प्रोग्राम क्योंकि वुमेन ओरिएंटेड, फीमेल्स ओरिएंटेड है थोड़ा सा, तो आपकी तो मजबूरी है, आपने करना है।
और इसको ओवरकम कैसे किया जा सकता है, क्योंकि कभी तो आपने इसको कमिट करना है।
मैं, मेरा थीसिस ये है कि देखिए, मैं एक जज न्यूट्रल इंसान की तरह ही ओपिनियन दूंगा।
हम्म।
मैं नहीं ये कह सकता कि मैं सिर्फ मेल्स की साइड पे खड़ा हो जाऊं, या मैं नहीं कह सकता मैं फीमेल्स की, मैं दोनों के साथ, दोनों जहां ठीक हैं ठीक हैं, दोनों जहां गलत हैं वहां गलत हैं।
आपसे भी इसका मैं लेती हूँ, जिस तरह उन्होंने बात की, बनाया तोड़ा बनाया और फिर मतलब नए से नया एक रिलेशनशिप बनाया, तो आपके पास ऐसे बहुत केसेस आते होंगे, आपके पास कोई ऐसा है एक्सपीरियंस?
जी जी, सारे केसेस में इस तरह की सिचुएशंस होती हैं। और ये जो बेवफाई वाली बात है, <coughs> ये शादी के बाद भी बच्चियां शिकायत करती हैं खाविंद बेवफा है, और शादी होने से पहले भी बाज़ औक़ात इन लोगों को शक पड़ जाता है बच्चों को कि ये cheating वाला एक एलिमेंट आता है।
मतलब cheating मेजर्स आ जाते हैं कहीं।
लेकिन cheating का जो थ्रेशोल्ड है ये वेरिएबल है, इस पे ज़रूर बात करनी चाहिए आपको कि आप किस चीज़ को cheating समझ के एक नाकाबिल इस्लाह, नाकाबिल माफ़ी करार दे रहे हैं।
हम्म, बहुत आला।
हम्म।
इसके ऊपर एक रशियन आथर की किताब है साइकोलॉजी ऑफ मर्डर, वो हमारे लिए जो लोग क्रिमिनल साइड पे प्रैक्टिस करते हैं या जज हैं, वो किताब बड़ी इंपॉर्टेंट समझी जाती है कि एक ही सिचुएशन में दस केसेस को स्टडी किया गया और केस बेसिक ये है कि एक आदमी ने अपनी बीवी को और उसके दोस्त को मर्डर कर दिया इस बुनियाद पे कि उनके दरमियान रिलेशनशिप है एक्स्ट्रा मैरिटल।
राइट।
तो हस्बैंड जेल चला गया, उस हस्बैंड का पूरा इंटरव्यू है, वो एक पूरा पीएचडी थीसिस है। तो उसने दोनों को मर्डर कर दिया। एक था उसको बीवी से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन उसने उस बंदे को ज़रूर मर्डर कर दिया। ये सेकंड केस है।
हाँ।
थर्ड केस ये है कि बीवी से दिल बर्दाश्ता हुआ, बीवी को मर्डर कर दिया। अब ये देखिए बात एक है, है सिर्फ cheating, लेकिन उसके ऊपर रिएक्शन जो है वो डिफरेंट है, थ्रेशोल्ड डिफरेंट है।
रिएक्शन हम्म।
एक ऐसा आदमी है जिसने कहा अपनी बीवी से कि तुम cheating कर रही हो, कब से कर रही हो, मैंने तेरा बैंक बैलेंस देखा, इतना पैसा है तेरे पास, तो क्यों ना हम दोनों मिलके इस काम को चलाते रहे।
Sir sorry to cut you out, हमारे साथ अभी एक कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महविश है, मैं कराची से बात कर रही हूँ।
जी महविश।
मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है कि cheating के हवाले से ही सवाल है कि मैं एक लड़के के साथ पिछले चार साल से रिलेशनशिप में थी और अब हमारी शादी भी होने वाली है, लेकिन अब मुझे पता चला कि वो लड़का मेरी ही क्लास फेलो की एक और लड़की, मेरी क्लास फेलो से मतलब एक और लड़की के साथ वो रिलेशनशिप में है। अब मुझे पता चल गया है, लेकिन अब मसला ये आ रहा है कि लोग मुझे, सब लोग मुझे कह रहे हैं कि तुम ना शादी से पीछे ना हटो और ये लड़का शादी के बाद बदल जाएगा, लेकिन मेरे दिल में शक बैठ गया है। तो मुझे बताएं कि मुझे इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहिए, उससे शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Sort of a cheating case, आप भी इसकी
जी ये
मैं दूंगा ओपिनियन
जी
जी मैं
दूंगा जी जज साहब।
ओपिनियन दीजिएगा, आप भी बताइए जी।
मैं इस पे थोड़ा सा प्रैक्टिकल इसका जो एस्पेक्ट है वो मैं आपसे बयान करना चाहूँगा। वो ये है कि जब आपको शादी से पहले इस तरह की किसी बात का पता चलता है तो आपको अपने दिल में टटोलना चाहिए कि ये आपके लिए कितना काबिल माफ़ी जुर्म है। अगर आपका दिल ये कहता है कि नहीं इस पे तो मैंने माफ़ ही नहीं करना और किसी न किसी सूरत में इस सांप ने ज़िंदगी में निकलते रहना है मेरे दिमाग में, तो फिर तो this is the best time.
हम्म।
क्योंकि जो बच्चियां अपने बच्चों को पैदा करने के बाद इस तरह की सिचुएशन में जाती हैं, उनके साथ वो सिचुएशन होती है कि मुझे उनको साइकेट्रिस्ट के पास भेजना पड़ता है।
राइट राइट, बिल्कुल ठीक,
तो अगर आपको ये लगता है कि ये आदमी जो है इसके बारे में ये जो एक इन्फॉर्मेशन है मेरे पास, या मेरा जो एक शुबा है, या मेरे पास कुछ एविडेंस है और इस पे मुझे लग रहा है कि ये बंदा गलत काम कर रहा है, तो इसमें एक न्यूट्रल आदमी की ज़रूरत है जो आपको ये मशवरा दे और उस आदमी को भी जानता हो, उसको भी देख सक रखा हो उसने, आपको भी जानता हो। क्योंकि ये जो आपका अपना फैसला है इसकी कोई वारंटी और गारंटी नहीं है इसमें कि अगला बंदा आपको ऐसा मिल जाएगा जिसने कभी ज़िंदगी में cheating नहीं की,
हम्म,
बिल्कुल
मे बी कि वो डबल चीटर हो।
सही।
तो इसलिए ये जो ख्याल है आपका कि हम इसको इसी बुनियाद पे इस रिलेशनशिप को ब्रेक कर दें, तोड़ दें और इस शादी को यहीं पे छोड़ दें, मेरा ख्याल है कि ये बहुत जल्दी में किया गया फैसला है, उजलत में, जो नहीं करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
शाह साहब आप क्या कहेंगे इस बारे में? अभी शादी हुई नहीं है और cheating स्टार्ट हो गई है।
हाँ।
एक तो मैं जो हमारी बहन ने सवाल किया, हम दोनों में से कोई मुफ्ती नहीं, उन्होंने हमें मुफ्ती कहा।
अच्छा, मुफ्ती कहा, ठीक ठीक ठीक।
<laughs> अच्छा जी, गुजारिश ये है कि इस सारी सिचुएशन में इस तरह की सिचुएशन पहले तो बड़ी कॉमन है जी, ये कोई इसमें दूसरी राय नहीं, कॉमन ये स्टोरी आपको मिलेगी। मेरा ये कहना है, ये किसी भी ज़िंदगी की सिचुएशन कभी भी चलते चलते, ये शादी से पहले या बाद में, खुदा ना खास्ता अगर ऐसा कोई चैलेंज आपको सामना करना पड़ता है, और कोई शक नहीं है बड़ा एक सेटबैक है, इंसान इमोशनली बड़ा हर्ट होता है, हमें बैठ के दफ़ा बात करनी चाहिए।
और बात करके, वाज़ेह करके बड़ा एक क्लियर कमिटमेंट लेना चाहिए और सामने वाले को बताना चाहिए कि ये कितना बड़ा जज्बाती हादसा था मेरे लिए, मेरे साथ क्या बीती है, मेरी क्या हालत है। इसको उसके सामने एक दफ़ा वेंट आउट करके मेरा ख्याल है कि हमें गुंजाइश देनी चाहिए और आपस में बैठ के दोबारा से उस रिलेशन को रिन्यू करना चाहिए। अगेन मैं कहूँगा मेरा और जज साहब का ये थीसिस है, जज साहब का थीसिस है, मैं इसमें जज साहब के थीसिस को सेकंड हमेशा करता हूँ। इस रिलेशन में जिसे मियाँ बीवी का रिलेशन कहते हैं, इतनी ताकत है, ये बदतरीन हालात के बावजूद भी इसमें ठीक होने की सलाहियत पाई जाती है।
डाइवोर्स के बाद भी ठीक कराएं केसेस हम।
किसी भी हालत में, यानी बदतरीन हालत है, यकीन करें केसेस पर्चे हुए होते हैं,
हम्म।
हाँ
यानी कि उसमें मर्डर हो गया दरमियान में भाई का किसी का, जिसमें केसेस हो गए हैं, कोर्ट केसेस चल रहे हैं और मिलने के लिए टाइम अदालत से लेना पड़ रहा है बच्चों को, और पता नहीं किस किस हालत में लोग जा चुके हैं। अगर ये दो लोग डिसाइड कर लें कि हमने साथ चलना है तो चला जा सकता है। एक बात मैं जज साहब की फिर उसको सेकंड करूंगा, देखें आप छोड़ के एक नया रिलेशन बनाते हैं तो खबर नहीं है कि दोबारा फिर ये वाक़या हो, ये वाक़या फिर भी हो सकता है। आप जानिए समझिए कि कहीं वो हैबिचुअल तो नहीं है, आदी तो नहीं है, पुराना वारदातिया तो नहीं है, ये बीमारी है।
सर, cheating एक ऑप्शन है या चॉइस है?
हम्म, बिल्कुल ठीक।
देखें देखें मेरा मेरा ये कहना ये है कि जिसके इख्तियार में नहीं है वो बीमार है। कुछ लोग बीमार हैं इसमें, उनके इख्तियार में नहीं है, उनको प्रॉपर काउंसलिंग की ज़रूरत है, उनको हेल्प की ज़रूरत है। और ये हज़ार में से एक दो केसेस होते हैं, मे, मेल फीमेल दोनों में। आप cheating बार बार कह रहे हो, फिर कोमाज में करके कह रहा हूँ, cheating का वर्ड ये मेल फीमेल दोनों में हज़ार में से एक दो केसेस होते हैं। और ये वो लोग होते हैं जो आखिरकार करते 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 पब्लिश जैसे कोई चीज़ होती है, प्रिपेयर होती है, ये करते करते ये करेक्टर बना होता है ऐसा, जिसके बाद उस पर रिलाई नहीं किया जा सकता, जिसके बाद उस पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता।
They own it in the end. हम्म।
सो किसी भी वक्त में अगर ये ऐसी कोई ख़राबी आ गई है, चैलेंज आ गया, दोनों को बैठ के बात करके चीज़ों को वाज़ेह करके दोबारा से शुरू कर लेना चाहिए। अल्लाह करम करता है जी, चीज़ें कोई इतनी बुरी भी नहीं होती जितना असल में देखें। फिर आपके माइंड में जो एंकर्स बने हुए हैं, माइंड के जो विंडोज़ बनी हुई हैं, जो ज़िंदगी को देखने के मुख्तलिफ ज़ाविये बने हुए हैं, किसी के लिए कोई बात नहीं है। मैंने एक ऐसा केस देखा जैसा जिसमें किसी मोहतरमा ने कहा कि उन्हें पता लग गया जी कि उनके हस्बैंड का एक रिलेशन चल रहा है, और वो आई, उन्होंने कहा जी मुझे पेन है। मैंने कहा जी पेन को दस में से नंबर दें। उन्होंने कहा जी दो सिर्फ, ओनली टू। मैंने कहा पेन के मेरा ख्याल था कि आप नौ नंबर देंगी। उन्होंने कहा जी मेरा यकीन है कि जितना इखलास और जो डिवोशन मैंने दी है ये कहीं नहीं जाएगा। ये बड़ा एक कॉन्फिडेंस है। उसने कहा जो दी बेस्ट मैंने किया हुआ ज़िंदगी में, मेरी मेहनत ज़ाया नहीं जा सकती, ये बंदा क्या कर लेगा, आखिरकार इसे जो सब कुछ मेरी ज़ात से, उस घर से और जो हमने मेहनत से घर बनाया हुआ है उसी से मिलना कहीं नहीं जाएगा। तो ये जो एक कॉन्फिडेंस है ये मैन टू मैन वेरी करता है, और ये हमारी बेटियों को, हमारे बच्चों को एक कॉन्फिडेंस होना भी चाहिए।
मुझे ये पता है, आप कहते हैं कि रिलेशनशिप्स में जो इस तरह की हरकतें करते हैं वो बीमार होते हैं, तो आखिर वो बीमारी है क्या, वो सिम्टम्स क्या आते हैं, वो किस तरह से ट्रिगर होती है, वो क्या जेनेटिकल डिसऑर्डर है कोई, या माहौल को देख देख कर अडॉप्ट कर लेती हैं और उनका कोई इम्प्रूवमेंट की कोई स्पेस होती है या नहीं?
देखिए, मुमताज़ मुफ्ती साहब का एक जुमला है जी, ये बड़ा तारीख़ी जुमला है।
हम्म।
वो कहते हैं कि जी मोहब्बत के होने का जो प्रोसेस है ना, वो मोहब्बत हो जाने के बाद के अमल से ज़्यादा मज़ेदार है। ये मैंने उस जुमले को थोड़ा सा बदल दिया है। आपके माइंड में डोपामिन जितना प्रोड्यूस होता है, एक अचीवमेंट का एहसास, एक विक्ट्री का एहसास, एक इस प्रोसेस को एंजॉय करने का एहसास,
हम्म।
पोजेस कर लेने का।
पोजेस करना, ये सारा एक प्रोसेस है जिसमें से बंदा गुजरा होता है, मेल मेल फीमेल दोनों।
येह।
और होता यह है कि इस प्रोसेस में ज़रा मेल की स्पीड तेज़ होती है, फीमेल मैं आपको बताऊं वो किस्तों में इमोशंस को इन्वेस्ट करती है, वो एकदम नहीं इन्वेस्ट करती। ये बात मैं आपको, आपकी बात को यहाँ पर मैं बड़ा वाज़ेह कर दूं, वुमेन के लिए इमोशंस सब कुछ, मेल के लिए इमोशंस जो हैं वो ये फेंके ये उठा लिए, फीमेल के लिए उसकी कई किस्तें हैं जिस जो उसने अदा की होती हैं और आखिरकार फिर उसने खुद सुपुर्दगी की वो हालत में जाती है।
यानी आदमी इमोशनल नहीं होते।
इमोशंस दोनों के हैं, इन्वेस्टमेंट का अंदाज मुख्तलिफ है। औरत के लिए किस्त किस्त करते करते उसने अपने सारे इमोशंस इन्वेस्ट किए होते हैं, मर्द की एक ही किस्त होती है जो उसने अदा करनी होती है और पूरे इमोशंस इन्वेस्ट कर दिए।
तो यानी कि लड़के इमोशनली वीक होते हैं या स्ट्रांग होती है या तरीके से अपने इमोशंस को इस्तेमाल करती है? व्हाट इज़, मतलब आपका कहने का क्या मतलब है?
मेरा मेरा ये कहना है औरत के लिए इमोशंस को इन्वेस्ट करना बड़ा ही एक प्रोसेस है, ये एक दिन का प्रोसेस नहीं है। ये ट्रस्ट करना कि ये इस काबिल है, इसके साथ चला जा सकता है, इसको विन करने के लिए कई स्टेप्स हैं जो लाशऊरी तौर पे एक औरत उसको टिक करते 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 वहाँ पहुँचती है।
हम्म।
मर्द के लिए इमोशन उस तरह नहीं है, वो एक उसके लिए एक वन बटन वन स्टेप है।
तो ज़्यादा वाइजर कौन हुआ? अगर तो वो औरत है, वो आहिस्ता आहिस्ता से इन्वेस्ट करी अपने इमोशंस।
औरत औरत है, औरत है। देखें जो भी जिसमें भी एक स्टेप बाय स्टेप है वो ज़्यादा वाइज है, उसमें एक सब्र है, उसमें एक, मैं आपको एक और बात बताऊं, किसी भी कदम तक पहुंचने के लिए शादी एक मकाम है जिसको हम कहते हैं एक स्टेशन है जहाँ के एक नई ट्रेन चलनी है, पीछे कितनी निशानी होती हैं जिसको अगर समझा जाए, ओमन्स को डी कोड किया जाए, इशारों को समझा जाए तो समझ आती है कि रिलेशन चलना है कि नहीं चलना।
हम्म।
मैं आपको एक और बात, एक इजाफा कर दूं आपके इल्म में, ज़्यादातर रिलेशंस love नहीं फिर रहते, वो ज़िद्दें बन जाती हैं, वो ऑब्सेशन बन जाती
जी सॉरी, अभी यही से अ, हम कंटिन्यू करते हैं। एक कॉलर है, उसको ऐड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी फरमाइए।
जी, मैं रमीज़ बात कर रहा हूँ Lahore से।
जी जी कहिए।
अच्छा, कुछ ऐसे है कि मैं आपका शो देख रहा था तो मुझे उस हवाले से एक अपना वाक़या पर्सनल शेयर करना है कि मैं एक ऑफिस में काम करता था तो मेरी कोलीग थी and we have a four year long almost relationship और हमारा फिर आपस में एक शादी का भी मामला हम तय करने लगे थे, लेकिन with the passage of time मुझे थोड़े से उन पर डाउट्स होने लगे। तो फिर एक दफ़ा मैंने उन्हें देखा कि वो रेस्टोरेंट में किसी और, मतलब एक और हमारे कोलीग के साथ मैंने उन्हें देखा, तो in short she cheated on me, तो आई वाज क्वाइट डिप्रेस। तो इस हवाले से मैं थोड़ा मतलब अपना एक्सपीरियंस शेयर करके चाहता हूँ कि मुझे इस हवाले से कुछ गाइड करें।
अनदर cheating केस।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू।
लड़कियां भी cheating करती हैं,
अच्छा, अब देखें, गुजारिश ये है कि फिर मैं इस रिपीट करूँगा एक चीज़ को, क्या पता कि हमारे ये भाई भोले भाईजान हो, ये समझ रहे हो कि ये रिलेशन इस तरह है, वो उस तरह हो ही ना। देखिए अंडरस्टैंडिंग है ना जी, किसी के लिए मुस्कुरा के देखना मुकम्मल रिलेशन है, इंप्रेशन है उसके माइंड में कि जिसने मुस्कुरा के देखा मेरा मुकम्मल रिलेशन बन चुका है।
इम्प्रेशन है।
मे-, मेरे पास एक केस आ गया जैसा किसी ने, किसी साहब ने, कईयों के लिए डेफिनेशन इतनी है, एक
यानी हंसी तो फंसी।
डेफिनेशन बस इतनी सी है।
साहब ने मुझे आके बताया कि मुझे दो तीन साल मेरे ये love मेरा था, मुझे लगता था टू साइडेड, ये वन साइडेड था। मैं कहा आपको टू साइडेड किस दिन लगा? उन्होंने कहा जी मेरी बर्थडे पे इन्होंने मुझे मेरे नाम का एक पर्स प्रिंट करवा के वो मुझे गिफ्ट किया।
हम्म, कासिम साहब, लेकिन आप ये देखिए ना, कॉलर ने ये कहा है, ऑब्वियसली अगर उसने बात की है तो कुछ सोच के की होगी ना, वो डाउट्स के साथ तो नहीं कर रहा होगा।
हम्म, हम्म, जी
वो तो शादी की कमिटमेंट के साथ चल रहा था, चार साल का रिलेशनशिप है।
बिल्कुल ठीक,
अब वो कह रहा है कि एक और कोलीग के साथ मैंने इसको वैसे प्रूव है मेरे पास कि देखा भी है और मेरा शक यकीन में बदल गया है।
हम्म, बिल्कुल ठीक है जी।
तो ये आप मुझे बताएं।
मेरा ख्याल है बात करनी चाहिए, पहले पूछना चाहिए ऐसा क्या था, ऐसी दोनों में क्या बात थी।
हम्म
अब इनके माइंड में ही क्यों ऐसा बैठा कि अगर दो खाना खा रहे हैं तो इसका मतलब एक मुकम्मल रिलेशन है। क्या सिचुएशन हो, क्या चीज़ हो, उनमें किस तरह की कम्युनिकेशन हो, ये कैसे यकीन कर लें कि रिलेशन इसी बुनियाद पे ख़त्म हो गया।
हम्म
हमें पूछना चाहिए। हमें देखें किसी भी हालत में ये जो कम्युनिकेशन है इसकी विंडो खोलनी चाहिए। दुनिया की अगर बड़ी बड़ी जंगें टेबल टॉक्स पे ख़त्म हो सकती हैं, दुनिया की बड़े बड़े मसाइल बातचीत से ख़त्म हो सकते हैं।
हम्म राइट, कम्युनिकेशन
और यही जज साहब का विंग है, मसालियत का आस का विंग क्या है कि किसी भी बदतरीन हालत में, किसी भी रिलेशन में बातचीत को ख़त्म नहीं करना चाहिए, उसमें बातचीत का सिलसिला जारी रहना चाहिए। और इसमें फिर क्योंकि प्रोग्राम का टाइम थोड़ा है तो आखिर में आप हमने वादा भी किया हुआ है कि हमने बताना है कि ब्रेकअप टूटी हुई हालत में क्या करना चाहिए, वो आपने बताना है बस हमें, क्योंकि क्लोज, क्लोज की तरफ जा रहे हैं, कोई चीज़ पूछनी रह गई पहले पूछ लें।
क्या करना चाहिए? बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं, मैं हमारा तो ये क्वेश्चन है, बल्कि मैं और राबिया बहुत कंसर्न थे and we were literally discussing this कि देखिए रिलेशनशिप फेलियर्स तो ज़िंदगी का हिस्सा है, किसी ने हर घर की कहानी है, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं हो रहा है। रिलेशनशिप फेलियर्स जो है, अब आप ये बताएं कि चले वो हो गया, फेलियर भी हो गया, या समन चीटेड ऑन यू या यू चीटेड ऑन समन, तो उससे हम ओवरकम कैसे कर सकते हैं? ख़वातीन पे जो माशरती दबाव है, आप भी, मैं चाहूँगी कि आप भी बताइए, उसके बाद आप भी बताइए कि इससे निकला कैसे जा सकता है।
देखिए, ये बहुत अच्छा सवाल है, बल्कि मैं समझता हूँ कि यही वो असल इस आपके प्रोग्राम की स्पिरिट है कि आप एजुकेट करना चाह रही हैं उस सारी यूथ को जिनके लिए आप ये प्रोग्राम कर रही हैं, और बड़ी दिलेरी से और हिम्मत से कर रही हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट बड़ा सेंसिटिव है और इस पर हम लोग आमतौर पे बात नहीं करते।
हम्म थैंक यू.
देखिए, इसमें एक चीज़ जो मैं समझता हूँ वो ये है कि हमारे जो बच्चियाँ हैं हमारी, उनकी जो इस वक्त हमारी जो सोशल सिचुएशन है उसमें उनमें और मर्दों में बड़ा फ़र्क है। किसी लड़के को शादी से पहले और शादी के बाद कोई फ़र्क नहीं पड़ता और बेटियों को घर छोड़ना पड़ता है। उसके जूते वहीं पड़े होते हैं उसी वार्डरोब में, उसकी टूथपेस्ट वहीं रखी होती है अपने वॉशरूम में, और वो अपना सारा कुछ छोड़ के आ जाती।
राइट,
तो उसके बाद भी ज़िंदगी में वो अजनबी लोगों के साथ आके रहना शुरू करती। अक्सर रिश्तों में उसकी कोई वाकफियत पहले नहीं होती और फिर उसने उनको देखा होता है एक बहुत मसनूई ताल्लुक में वीआईपी ट्रीटमेंट लेते हो।
बिल्कुल सही। हम्म।
ये बहुत एक ख़तरनाक
हम्म, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
राइट, सही बात।
चीज़ है कि आप अपनी होने वाली जो बहू है या जो बहू आ गई आपके घर में, आपने उसको इस तरह का इम्प्रेशन दिया, उसको नहीं पूरी सोसाइटी को, पूरी कम्युनिटी को, घर पे लाइटें लगा दी, ढोल बजा दिए, डांस डूंस किए, बड़े जश्न मनाया, खाने खाए कि ये हमारे घर तो कोई बड़ी वीआईपी पर्सनैलिटी दाखिल हो रही।
हम्म। हम्म।
और अब जब वो आ जाती है तो उसके बाद जो उनके यहाँ प्रॉब्लम शुरू होते हैं वो यही होते हैं कि वो आपस में वो एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो एक तो बहुत बड़ा, एक बड़ा कैनवस, एक अलहदा सब्जेक्ट कि क्या हम फैमिली लाइफ जो है हमारी जॉइंट फैमिली लाइफ वो मुतासर नहीं हो रही बहुत बुरी तरह से, क्या हम सोशल मीडिया की मार्फत उस एक और फेज़ में नहीं चले गए कि जहाँ पे हमें अब जॉइंट फैमिली में रहना मुश्किल लगता है, और वहाँ के जो इश्यूज़ हैं और वहाँ के जो प्रॉब्लम्स हैं।
हम्म।
तो असल जो बात है कि आपने इस ट्रॉमा में से निकलना कैसे है, जो प्रैक्टिकल है हमारा। ये इस बच्चे ने भी एक सवाल किया कि मैंने देखा मेरी जो होने वाली बीवी थी उसने मुझे चीट किया। इसकी प्रैक्टिकल हमारे पास केसेस हैं, जो स्टडी करना चाहें हमारे पास आएँ, हम उनको दिखाएं कि जब बच्चियों ने मान लिया मेरे पास बैठ के कि सर एक बंदा है ऑफिस में, मेरा बॉस है, कोलीग है, मैंने उसे बताया है मेरी शादी हो रही है, मेरी आइडियल शादी हो रही है, मेरे अपने बॉयफ्रेंड से शादी हो रही है, मैं उसको पसंद करती हूँ, मेरा कज़न है, व्हाटएवर, लेकिन वो मुझे नहीं छोड़ता, वो रोज़ कोई ना कोई ऐसी इश्यूज क्रिएट करता है, वो मुझे बार बार फ़ोन करेगा, बार बार मैसेज करेगा।
हम्म। हम्म। राइट।
तो मैंने उसे कहा कि ये अच्छा नहीं है कि आप एक दफ़ा बैठ के उसे इस मौजू पे बात करो, आप खाली जान छुड़ा रही हो, आप डिस्कस क्यों नहीं कर रही हो। अब मैं एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन अर्ज करने लगा हूँ कि हो सकता है कि वो बच्ची अपने बॉस को किसी जगह बिठा के यही बात डिस्कस कर रही हो कि प्लीज़ लीव मी अलोन, मुझे शादी करने दो, मुझे अपना घर बसाने दो। अब वो देखने वाला जो बंदा है उसका जो इम्प्रेशन क्रिएट होगा वहाँ पे और समाज का जो इम्प्रेशन, देखिए आपको अपने बॉयफ्रेंड से ज़्यादा समाज की फ़िक्र करनी चाहिए, होने वाले खाविंद से ज़्यादा समाज की फ़िक्र करनी चाहिए।
हम्म। वो
यहाँ पे लोग कुछ नहीं कहते आपको, उसको मजबूर किया जाता है कि इसको कुछ कहो।
हम्म।
मैं चूँकि जज रहा हूँ, मैंने केस कोर्ट केसेस देखे हैं कि लोगों ने खुद नहीं किसी को कत्ल किया, रिश्तेदारों ने कत्ल करवाया कि बड़े बेगैरत हो गए हो तुम, बदला ही नहीं ले रहे अपने बाप का, अपने भाई का, तुम्हारी बीवी को इसने छेड़ा है, गोली मार दो इसको।
बिल्कुल सही। प्रेशर, प्रेशर, सोशल प्रेशर।
तो ये प्रेशर्स हैं।
हम्म।
तो ये सारे सोशल प्रेशर्स को हमें बैठ के
सही, सही।
हम्म।
एहतियात से देखना है और हर चीज़ को डिस्कस करना है।
बिल्कुल।
और इसके लिए आपको न्यूट्रल लोगों की ज़रूरत पड़ती है।
राइट।
मैं बार बार कहता हूँ, न्यूट्रल्स का ज़माना है, पूरी दुनिया एडीआर पे चली गई है। अदालतों में जाना ज़रूरी नहीं, थानों में जाना ज़रूरी नहीं, किसी बड़े के साथ बैठ के, किसी एक्सपीरियंस के साथ बैठ के अपना इशू बयान करें, वो दूसरे को बुला ले और दोनों बैठ के आपस में रिजॉल्व करें उसको।
ऑफ द रिकॉर्ड। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल सही।
जी जी।
शाह साहब, आप एंड पे क्या कहना चाहेंगे, जो ख़वातीन हैं वो रिलेशनशिप फेलियर्स को कैसे हैंडल करें, चाहे वो डाइवोर्स है, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है या यंग जनरेशन में जो आज एक टर्म होती है ब्रेकअप, तो
और लिव इन रिलेशनशिप्स भी।
अच्छा देखिए, मैं मेल फीमेल दोनों को फिर कहूँगा जी, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस वक्त आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा होना चाहिए जो समझे।
हम्म।
ये करेक्टर जिसको न्यूट्रल कहा है जज साहब ने, ये बड़ा ज़रूरी है कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा हो जिसके साथ सामने बैठ के आप वेंट आउट कर सकें, अपना दुख बता सकें, अपने इमोशंस को बता सकें, जो आपकी काउंसलिंग कर सके, जो आपको थोड़ा सा कह लीजिए कुशन दे, जो आप वो इशफाक साहब के बकौल कि हर पाकिस्तानी को एक कंधा चाहिए जिसके स-, जिस पे सर रख के वो रो सके। ये कथारसिस के लिए अगर उस टाइम पे आपको कोई मिल गया, यहाँ तक लिटरेचर में तो इस तरह के जुमले, वासिफ अली वासिफ साहब का एक बड़ा शानदार जुमला है कि अगर इश्क मजाजी अगर टूट गया और कोई उस्ताद मिल गया, मुर्शिद मिल गया, तो वो इश्क मजाजी इश्क हकीकी में बदल सकता। सिर्फ एनर्जी चैनलाइज होनी है, वही एनर्जी अगर वो हकीकत की तरफ ले जाता है तो उसकी पूरी लाइफ में एक तब्दीली आ जाती है। मैं आपको ये बताऊं, बेशुमार कहानियाँ दुनिया में पड़ी हुई हैं, लोकल कितने ऐसे लोग हैं कि दिल टूटा उसके बाद मुकाबले का इम्तिहान पास कर लिया, दिल टूटा उसके बाद पूरी एम्पायर खड़ी कर दी।
राइट,
ऐसी ऐसी मूवीज़ बनी है जो सिर्फ दिल टूटना, ब्रेकअप होना, या किसी ने ताना मार दिया, किसी ने कह दिया कि ये तो इस काबिल ही नहीं है, या इसको, इसकी शक्ल देख लो, इसकी पर्सनैलिटी देख लो, या ये रिश्ता ही नहीं चल सकता, और अलहदगी के बाद किसी एक ने फिर ऐसा करके दिखाया कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। मेरा ख्याल है कि उस वक्त में कोई काउंसलिंग वाला, कोई साथ देने वाला, कुछ समझने वाला, कोई वो जैसे एक समझाने वाला, पायोडीन लगा दी जाती है ज़ख्म पे, फाया लगाया जाता है पंजाबी में कहते हैं, वो कोई ऐसा ज़ख्म भरने वाला ज़रूर हो तो वो एनर्जी जो है वो आपकी वो बच जाती है, आप अपने आप को सेव कर लेते हैं।
समझाने वाला।
बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। और इससे पहले हम लोग रैप करें, एक और क्वेश्चन भी है। लिव इन रिलेशनशिप्स की जब हम बात करते हैं तो आप देखिए लिव इन रिलेशनशिप्स जो है वो बहुत डेंजरस है, क्योंकि either they take you to the seven sky और either they shatter you, because वो उसका कॉन्सेप्ट और उसका जो एक जॉनर है वो है ही डिफरेंट। तो उसके हवाले से आप क्या कहेंगे कि जो इस तरह के रिलेशनशिप्स हैं लिव इन, अगर उनमें से ख़वातीन निकल रही हैं तो उनको कैसे वो ओवरकम करें, उनके लिए भी बताइए मेजर्स।
देखिए, वो तो अल्टीमेट गिल्ट इकट्ठा किया जा रहा है, चाहते ना चाहते हम सब के अंदर एक ज़मीर है और उस ज़मीर जो है ना वो माइनस नहीं किया जा सकता, एक सोल को माइनस नहीं किया जा सकता।
हम्म
एक हमारी रूह के अंदर, एक हमारी ज़ात के अंदर एक ऐसी ऐसी हमारी स्किल है, सलाहियत है जो गलत और सही को बताती है। तो आप किसी चीज़ को कोई भी अच्छा सा नाम दे के, वो लिविंग रिलेशन का नाम दे दें, वो आप लिविंग टुगेदर का नाम दे दें, आप अच्छा सा नाम दे दें, अल्टीमेट तो उसने गिल्ट बन जाना और उस गिल्ट ने आपकी शख्सियत को डैमेज करना है, आपके इमोशंस को डैमेज करना है।
हम्म
आप उसमें से अगर खुदा ना खास्ता हमारा सुनने वाला इस, इस तरह की किसी चीज़ में से गुजर रहा है, मैं चैलेंज करता हूँ, उसको सुकून नहीं मिल सकता। सुकून को नेचर ने रखा ही नहीं इस तरह की चीज़ों में। सुकून अल्टीमेट आपका एक जायज़ रिलेशन, एक आपका सही रिलेशन, आपका एक समझ के साथ रिलेशन, एक ऐसा रिलेशन जिसको आप सोशली भी दिखा सकें कि ये मेरा रिलेशन है और ये मैंने लेकर चलना है।
तो उसमें से ही आप एक सुकूनत, सुकून की चीज़ निकाल सकते हैं। आप प्लेयर निकाल सकते हैं जो कि बॉडी की चीज़ है।
लेकिन आप, हाँ।
सोल जो है, इत्मीनान, अमन, सुकून, शांति, ये सब चीज़ें आपकी प्रॉपर किसी रिलेशन में होती हैं, इस तरह के रिलेशंस में नहीं होती।
हाँ, लेकिन आप देखिए जब फिजिकली आप अफेक्ट हो जाते हैं, physically if you are affected and you try, you are even trying to move on, society भी आपको एक्सेप्ट नहीं करती, उनको होता है कि डेंट है, डेंटेड है एक।
मेरा मेरा ख्याल है कि अमूमन इस, इस ऐसा रिलेशन जिसको आप किसी को बता ही नहीं सकते, वो उसमें फिर समाज कहाँ से आया जी? उसमें तो सोशली कोई चीज़ शामिल ही कोई नहीं है। आप उसको अगर बताएंगे तो लोग आपको ताने मारते हैं। आज भी स-, इत-, इतनी भी बुरी सोसाइटी नहीं हुई कि लोग इसको अप्रिशिएट करें। किसी भी लिविंग रिलेशन वाले को कोई भी अप्रिशिएट नहीं करता, उसको तो वो ताने ही देते हैं। और लोग अमूमन इस तरह के रिलेशंस को छुपाते हैं अगर हों भी। तो ये तो आपका एक ज़ाती गिल्ट, आपके अपने अंदर एक रिग्रेट, आपके अपने अंदर एक दुख और अपने अंदर तकलीफ़ जो है वो आप उसका बोझ लेके फिर रहे होते हैं। और मेरा ख्याल है कि उसको तौबा करके आप अल्लाह से माफ़ी मांग के माजरत करके ख़त्म कर सकते हैं।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर, आप लोग हमें ज्वाइन किया। और आज का जो टॉपिक है बहुत स्पेशल है एज़ पर राबिया ने जो हमें बताया है। जी राबिया, हमें बताइए आज हमें और कौन से स्पेशल गेस्ट है जो कि ज्वाइन कर रहे हैं?
जी हमें डॉक्टर जी हमें डॉक्टर शबाना मुफ्ती ने यूएसए से ज्वाइन किया है। जी
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, welcome miss doctor Shabana, thank you, आप इतने क्रिटिकल टाइम पे हमें ज्वाइन करती है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी, thank you for uh, letting me be here. I always enjoy your uh, topics and the discussions happening.
जी जी, तो मुझे बताइए, हम लोग वैसे बात कर रहे हैं रिलेशनशिप फेलियर्स की डॉक्टर शबाना, और इसके साथ साथ हम लोग ये भी बात कर रहे हैं कि रिलेशनशिप फेलियर्स और रिलेशनशिप्स में जो cheating का एक कॉन्सेप्ट है उसके हवाले से, तो आप क्या कहेंगी कि ये जो रिलेशनशिप फेलियर्स हैं और ये जो cheating का एक एलिमेंट उसमें आ जाता है, तो उससे क्या होता है, ख़वातीन पर किस तरह से वो असरअंदाज करता है?
खाली खवातीन पे अंदाज नहीं करता असर अंदाज, आदमियों पे भी इक्वली करता है, लेकिन आदमियों का सपोर्ट सिस्टम और उनकी मैस्कुलिनिटी रिश्ते में आ जाती है कि वो हर जगह बैठ के वेंटिंग नहीं कर सकते। रिलेशनशिप फेलियर्स के ऊपर अगर आप बात करें तो आपको जनरेशंस के ऊपर बात करनी पड़ेगी। एक जनरेशन आपको डिवाइड करना पड़ेगा कि what is happening currently, जो कि इतनी चीजें चेंज हो गई हैं पिछले दस साल में हुई हैं, इससे ज्यादा तो नहीं, पंद्रह साल कह लें आप, बल्कि ज्यादा तो मैं कहूंगी पांच दस साल में। एक वो लोगों की एज है ग्रुप जो कि आप कह लो फोर्टी एंड अप है, चालीस साल से ऊपर के मर्द हजरात हैं, वो अभी तक डायलेमा ऑफ cheating और उससे उसी तरह निबड़ रहे हैं, नबर्द आजमा हैं जिस तरह से पहली जनरेशन थी जो हमारे माँ बाप थे, उनके नाना नानी दादा दादी थी। चीजें बदल गई हैं विद the new generation जो कि आ रही हैं, आप कह लो पंद्रह साल से लेके जो तीस साल के, पैंतीस साल के, जो पैंतीस साल भी थोड़ा बड़ा ही है, तीस साल के जो लड़के लड़कियां जवान लोग आ रहे हैं, उनके उनका बिल्कुल कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलेशनशिप डिफरेंट है। जमाना बदल गया, उन्होंने पूरी वर्ल्ड जो है ग्लोबलाइजेशन हो गई है, उनके मेंटोर्स उनके टीचर्स वो वाले नहीं हैं जो हम लोगों वाले थे कि अच्छा cheating हो गई तो हमारी औरत बैठ के घर में रो रही है। वो कह लें पैंतीस साल से ऊपर के लोग हैं जो अभी भी रिलेशनशिप्स की सेक्रेडनेस को समझ रहे हैं। ये जो सोशल मीडिया है ना, उसने एक नई पौध पैदा कर दी है। और अभी ये जो आपके एक हजरत ने फोन किया था एक, और वो कह रहे थे कि मेरी लड़की जो है चार साल की कमिटमेंट के बाद रेस्टोरेंट में किसी के साथ पाई गई। This is a true fact, this is happening right now. मेरे जितनी भी पर्सनल कोचिंग और इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की मैं बात करती हूँ, एक्चुअली मैं Pakistan में आके बात करती हूँ। मेरी जो अपनी प्रैक्टिस है मेडिकल एंड सर्जरी की, वो तो मैं यूएसए में करती हूँ <laughs> क्योंकि मुझे इतने डॉलर्स उधर नहीं मिलते। <laughs> I am just joking. लेकिन जितनी भी पर्सनल कोचिंग मेरी होती है Pakistan के अंदर होती है, वहां पे मेरी कॉलेजेस में भी मैं मेंटोरिंग करती हूँ। बच्चा बदल गया आपका, लड़कियां बदल गई हैं। सोशल मीडिया ने जो जनरेशन एक परवान चढ़ाई है, उनके चैलेंजेस बहुत डिफरेंट हैं उन लोगों से जो फोर्टी इयर्स एंड अप हैं। वो क्या करते हैं कि सोशल मीडिया पे अपनी पिक्चर्स लगाते हैं, उनको एक्सटर्नल वैलिडेशन चाहिए। लड़के उनकी आके टिक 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 खूबसूरत पिक्चर है, लड़कियों ने कपड़े ऐसे पहने हुए हैं, स्किन दिखाई हुई है, सर्जरीज कराई हैं, पाउच है उनका लिप्स, उनको वैलिडेशन मिल रही है बाहर से उन लड़कों से। और ये इस सूरत हालात में उनकी जो अवेलेबिलिटी एंड एक्सेसिबिलिटी है उनकी एक लड़के के साथ नहीं होती, और इसी तरह लड़कों की एक लड़की नहीं होती। उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलेशनशिप ये है कि हमने बैकअप्स रखने, हमने ऑप्शंस रखने, और उसके बाद ये होता है जी कि अगर मुझे इससे बेहतर ऑप्शन मिल गई, और ऑप्शन आपको कहाँ से मिल रही है? सोशल मीडिया से मिल रही है। आपको एक्सटर्नल वैलिडेशन कहाँ से मिल रही है? सोशल मीडिया से मिल रही है। आजकल के बच्चे बच्चियां जो हैं उनके heartaches and heart breaks are very different than the women जिनकी मैं ट्रीटमेंट या जिनको मैं काउंसलिंग करती हूँ, जो कि शादीशुदा हैं और फोर्टी एंड एंड अप हैं, वो उसी तरह से रो रही होती हैं, उसी तरह से कि मेरे से cheating हो गई। उसके ऊपर भी बात कर लेंगे कि they want to get out of it, तो मैं उनको क्या एडवाइस करती हूँ कि उनको क्या करना चाहिए।
हम्म।
लेकिन जो बच्चे होते हैं आजकल के, जो लिव इन में हैं, जिन्होंने रोज अपने रिलेशनशिप बदलने हैं, उनके पास जब कोई ऐसी बच्ची आती है जो हेड टू टो कवर्ड है, जिसने अपनी तन मन को ढांपा हुआ है और एक सर्टन लुक नहीं दे रही, उसको आजकल कोई पूछता नहीं है। एक नई लड़की को, आपकी एक शख्सियत को तामीर किया जा रहा है सोशल मीडिया के लिए, और लड़के जो हैं वो उसी तरह की लड़कियों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं because of the Hollywood Bollywood influence and globalization. तो ऐसे लोगों के चैलेंजेस जब वो मेरे पास आते हैं तो मैं उनको एक नई गाइडलाइंस देती हूँ कि आपने रेड फ्लैग्स देखने अपने रिलेशनशिप्स में, आपने देखना है कि आपकी वैल्यूज फाउंडेशन के मुताबिक आपने सिलेक्शन ऑफ पार्टनर करनी है, क्योंकि अगर आजकल के बच्चे जो हैं, हमने काम ज्यादा नहीं करना, हमने हाथ बड़ा मारना है, कोई सेटल्ड लड़की मिल जाए, कोई सेटल्ड लड़का मिल जाए, साथ मिलके आपस में जिंदगी थिक एंड थिन के साथ नहीं गुजारना चाहते, मेहनत नहीं करना चाहते, everybody is looking for shortcut. ऐसे में क्या होता है कि उनके पास कोई और अच्छी ऑप्शन आ जाती है, वो उस तरफ चले जाते हैं। तो इनके डायनामिक्स बिल्कुल डिफरेंट है। जबकि फोर्टीज में जब शादीशुदा औरतें मेरे पास आती हैं, हमारे हस्बैंड ने जो है हम पे चीट कर लिया, तो उनके लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि देखें ये चीजें एक्यूमुलेट होती हैं। औरतें जो होती हैं इमोशनल क्रीचर्स हैं। अगर आप उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी चेक करें हेड टू टो अगर आप एवोल्यूशनरी प्रोसेस चेक करें तो वो गैदरर्स थे, वो इंफॉर्मेशन गैदर करती थी, घर में एक दूसरे से बात करती थी।
हम्म।
केव टाइम में भी अगर आप देखें तो आदमी क्या करता था, जाके हंटिंग करता था, चीते को मार कर लेकर आता था, फोकस्ड थे। आदमी कंपार्टमेंटलाइज कर सकते हैं, वो काम पे अगर अफेयर भी चला रहे हैं ना, दस अफेयर सेपरेटली चला सकते हैं। उसके बाद घर पे आके ये भी चाहेंगे कि बीवी को भी उस तरह ही मोहब्बत दें, बच्चों का भी उस तरह ही सिस्टम बरकरार रखे और हमारी लाइफ भी खराब ना हो। औरतें जो होती हैं हमेशा इमोशनली इन्वॉल्व हो जाती है, खिचड़ी पका देती हैं, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता, और इमोशनल इन्वॉल्वमेंट कहाँ से स्टार्ट होती है? सोशल मीडिया से, अवेलेबिलिटी एंड एक्सेसिबिलिटी। पहले ये चीजें थी नहीं, तो इसलिए जरा कमी थी।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक,
अब अगर चीट हो जाता है तो मैं हमेशा औरतों को कहती हूँ कि तुम्हारे पास एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर से बेहतर कोई स्ट्रक्चर है, तुम फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो, तुम अगर अपने मियाँ को छोड़ के उसकी cheating को माफ करके बाहर नहीं जाओगी तो तुमने क्या करना है आगे?
राइट,
अगर तो तुम्हारे पास है तो यू थिंक अबाउट इट, वरना जो है तुम माफ कर दो। और दूसरी बात मैं हमेशा उनको कहती हूँ, माफी से पहले तुमने पास्ट को कभी डिस्कस नहीं करना, बीच में जो हो गया वो हो गया। और आदमी को मैं कहती हूँ कि रिलेशनशिप कभी सेम नहीं रहेगा, औरत कभी माफ नहीं करती, याद हमेशा रखती है आपके साथ। सॉरी, आपके साथ अगर वो रह भी रही है ना, तो आपने ये सोच लें कि पहले वाली शादी खत्म, अब आपने नई शादी एक दूसरे के साथ करनी है और इसी शादी के ऊपर नई फाउंडेशन बनानी है, अंडरस्टैंडिंग के कौन सी चीजें गलत हो गई थी, आपकी कौन सी अनमेट नीड्स थी, पुरानी शादी खत्म, इसी बंदे के साथ शादी कर।
बिल्कुल सही। आपने सही बात की है कि पास्ट की जो बातें उसको भुला के ही आप आगे मूव ऑन कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। और रिलेशनशिप की जो सक्सेस है वो इसी में है कि हम इसको आगे लेके चले, लेकिन जो पिछली बातें उसको समहाउ एक जैसे कहते हैं ना एक बॉक्स में फेंक के बंद करके एक समुंदर में। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शबाना आपका। और हम आपको बताते चलें कि हमें किन्होंने ज्वाइन किया है। हमें जी तो बहुत स्पेशल लेडी से ज्वाइन किया है, Hidna Iqbal, she is a psychologist, और उसके साथ साथ Amna Aftab, she is an human activist. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू meri saheli.
Thank you.
Thank you so much जी, अस्सलाम वालेकुम।
Thank you.
जी वालेकुम अस्सलाम। जी राबिया बताइए आज हम कौन सा स्पेशल टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं?
जी आमना, आज हम बात कर रहे हैं रिलेशनशिप फेलियर्स और cheating की। तो आपके नज़दीक रीजंस क्या होते हैं इस इन दोनों स्टेप्स के, ये स्टार्ट कहाँ से होती हैं?
अ, इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि Pakistan में 43% इस वक्त जो है वो मेल्स चीट कर रहे हैं और 22% के करीब फीमेल्स चीट करती हैं रिलेशनशिप में रहते हुए।
हम्म
अच्छा, अब इसके बहुत सारे फैक्टर। सबसे पहला जो मेरे जहन में है कि इमोशनल डिस्कनेक्ट। जब भी कपल में इमोशनल डिस्कनेक्ट आ जाता है, वहाँ पे वो स्पेस छूट जाती है, खाली होती है, तो वहाँ पे डेफिनेटली एक और कोई भी दोस्त की शक्ल में, पार्टनर की शक्ल में वो उसको फिल इन करता है। दूसरा, जो चाइल्डहुड ट्रॉमाज हैं, वो अनरिजॉल्व्ड इश्यूज़, जो बच्चे उस माहौल में बड़े हो रहे होते हैं और जहाँ पे वो इनसिक्योरिटीज़ देखते हैं, तो जब भी वो रिलेशनशिप में जाते हैं कहीं ना कहीं वो वापस बाउंस बैक होता है उनके जहन में और रिलेशनशिप को वो उस तरह कैरी नहीं कर पाते।
तीसरा बहुत बड़ा फैक्टर है कि जो आसपास का फ्रेंड सर्कल और आपके रिलेटिव्स हैं। यूजुअली होता है कि जैसे मियाँ बीवी में कपल में कोई भी बात होती है तो ख़वातीन अपने फ्रेंड्स से डिस्कस करती हैं, वो कहती हैं हाँ यू डोंट डिज़र्व दिस, इसको छोड़ो, कोई बात नहीं है, यानी कि यू शुड मूव ऑन और इसको ये नहीं कहना चाहिए था। तो वो ऑलरेडी जो हर्ट होती हैं वो और ज़्यादा हर्ट होना शुरू हो जाती हैं। तो वो जो रिएक्शंस हैं वो हस्बैंड से ऑफ कोर्स और अपने आप को डिस्टेंस करती हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें कम्युनिकेशन गैप, फिर again that is the biggest factor कि जब मियाँ बीवी आपस में बैठ के कम्युनिकेट नहीं करते और हर्ट होते रहते हैं तो कुछ अरसे के बाद वो चीज़ें इतनी पाइलअप हो जाती हैं कि वो उस रिलेशनशिप उनके लिए घुटन बनना शुरू हो जाता है कि हम कहाँ पे रह रहे हैं। तो डेफिनेटली एक साइकोलॉजिस्ट का बहुत अहम किरदार यहाँ पर आता है कि जहाँ पे वो उन लोगों को प्रॉपरली समझा सकें, उनको गाइड कर सकें कि उन्होंने आगे कैसे चलना है।
जी, आप क्या कहेंगे इस बारे में?
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक।
अच्छा, मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं चूँकि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ तो मैं आपको ज़्यादा जो अच्छी एक पिक्चर है वो in the reference of psychology देना चाहती हूँ। <clears throat> जब भी हम किसी इंडिविजुअल की बात करते हैं तो उसके साथ उसके होने वाले बिहेवियर्स में कुछ फैक्टर्स का रोल होता है। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर तो उसके अपने फैक्टर्स, जिसको हम इंटरनल फैक्टर्स कहते हैं, वो होते हैं, और कुछ ज़ाहिर है फिर नेक्स्ट में सोशल या एक्सटर्नल फैक्टर्स जिसको हम कहते हैं। अगर सबसे पहले चूँकि इंटरनल फैक्टर्स वो होते हैं जो आपके कंट्रोल में होते हैं, जिनसे यू आर अवेयर और यू आर नॉट अवेयर, तो इसीलिए उनकी सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंस होती है। <clears throat> इंटरनल फैक्टर्स में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है लैक ऑफ सेटिस्फैक्शन या लैक ऑफ कंटेंटमेंट। आपको जो चीज़ मिलती है you are not satisfied with it and you want something better, you want something more, ठीक है, और उसके चाहत में या उसको देखने के लिए you keep on struggling for the you know another person. उसके अलावा uh, बचपन से कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जो आपकी पर्सनालिटी को शेप करते हैं। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है अटैचमेंट स्टाइल्स का। अटैचमेंट स्टाइल्स बेसिकली आपकी डेवलपमेंट का पार्ट होते हैं, बिकॉज जब एक बच्चा पैदा होता है, इन्फेंट होता है, तो उसको सबसे ज़्यादा जो सिक्योरिटी या वार्मथ मिलती है वो उसके प्राइमरी केयर गिवर से मिलती है, which in most of the majority of the cases is women. Women जो उसकी मदर है। अगर मदर उसको अटैचमेंट या वार्मथ या ड्यू जो उसकी केयर है बच्चे को वो नहीं दे पा रही, तो इनसिक्योर अटैचमेंट पैटर्न्स जो हैं वो बिल्ड होते हैं आपके प्राइमरी केयर गिवर के साथ, जो आपको लेटर ऑन जो आपकी एडल्टहुड फंक्शनिंग है उसको ख़राब करते हैं, जो कि in the form of marital relationship होती है सबसे इम्पॉर्टेंटली। तो अगर बचपन से अगर बच्चा एक secure attachment with the primary care giver नहीं बना सका तो उसने आगे जाके भी इनसिक्योर अटैचमेंट बनानी है अपने इंटीमेट पार्टनर के साथ भी।
सो इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पेरेंटिंग का बहुत ज़्यादा रोल है। अगर बच्चा किसी ऐसे एनवायरनमेंट का पार्ट रहा है जहाँ पे parents, one of the parent was a cheater और one of the parent was someone who was disloyal with the other partner, तो उस सिनेरियो में भी बहुत सारे चांसेस, ये मैं आपको रिसर्च एविडेंस बता रही हूँ कि उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी हाई हो जाती है कि वो बच्चा चूँकि उस एनवायरनमेंट में रहा है, उसने बचपन से ये चीज़ देखी है अपने इर्द गिर्द होते हुए, तो वो भी लेटर ऑन उसका पार्ट बन सकती है।
हम्म। इम्पैक्ट करती है, बिल्कुल इम्पैक्ट करती है।
एग्जैक्टली। फिर उसके अलावा ये जो आपकी पर्सनालिटी में कुछ ऐसे नार्सिसिज्म जैसे एक है कि if I think that I am the centre of universe और मुझे मेरे इर्द गिर्द सारी चीज़ें जैसे मैं चाह रही हूँ या चाह रहा हूँ वैसे होनी चाहिए, और अब partner is another person, ठीक है, वो आपके अकॉर्डिंग नहीं चल सकता बिकॉज उसके अपने थॉट प्रोसेसेस हैं, उसकी अपनी लाइक्स डिसलाइक्स हैं, उसकी अपनी पर्सनालिटी है। अगर आप एक नार्सिसिस्ट हैं, you have some issue in your own personality, that also means कि आप पे the probability is quite high कि आप you'll end up having an extra marital affair. तो इंटरनल फैक्टर्स में उसके अलावा भी साइकोपैथोलॉजीज़ बहुत सारी हैं, जैसे ड्रग एडिक्शन है, उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो बंदा uh, करे, specially aggression, low self esteem, depression, anxiety, because you are not contented with where you are, so obviously you are searching for another thing. So एक तो वो चीज़ है। फिर ये सारे मैंने आपको इंटरनल फैक्टर्स बताए हैं। कुछ एक्सटर्नल या सोसाइटल फैक्टर्स होते हैं जिसमें कि जैसे उन्होंने भी बताया है कि पीयर प्रेशर, अगर आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं अगर वो भी उस चीज़ में इन्वॉल्व हैं तो they would motivate you to be a part of that thing also, even if it's a bad thing.
हम्म। right. Social, आप सोशल इंटरेक्शंस की बात कर रही हैं, जो सोशल पीयर हो गए, रिलेटिव्स हो गए, इवन कि आपके सिबलिंग्स भी मेरे ख्याल से आ जाती हैं।
जी हाँ, पीयर में जैसे हाँ सिबलिंग्स भी आ जाते हैं, आपके फ्रेंड्स आ जाते हैं, आपके कलीग्स आ जाते हैं, को वर्कर्स आ जाते हैं, ये सारा आपका पीयर ग्रुप होता है या आपका एक सोशल एनवायरनमेंट होता है।
राइट। हम्म। ठीक। हाँ। ठीक है। हाँ।
उसमें अगर ये चीज़ एग्जिस्ट करती है तो again the probability is high कि चूंकि वो नॉर्म है ना आपके सर्कल में, इट्स अ नॉर्म, तो इसीलिए फिर आप उसको फॉलो करेंगे और उसको बुरा नहीं समझेंगे।
The probability is high, you're right, you're right. हम्म। ऑल ठीक है, इसी के साथ साथ हम ऐड कर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ साथ हम ऐड करते हैं अपने एक और गेस्ट को, उन्होंने हमें यूएस से ज्वाइन किया है वीडियो लिंक पे। इरम सईद की मैं बात कर रही हूँ, she is a life coach and trainer as well. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू meri saheli इरम।
वालेकुम अस्सलाम. Can you hear me okay?
Yes yes, thank you for being part of the show. कैसी हैं आप?
मैं ठीक हूँ. Thank you for inviting me. It's a pleasure to be here.
Thank you Iram. आज हमारा जो टॉपिक है वो रिलेशनशिप फेलियर्स पे है और उसके साथ साथ जो रिलेशनशिप में cheating के एलिमेंट्स हैं और वो that leads to destruction of a failure relationship in the end. तो इस हवाले से हम पूछना चाहेंगे कि ख़वातीन पे ज़्यादा दबाव होता है, माशरती भी, सोशली, इमोशनली, फिजिकली, मेंटली, तो उसमें जब रिलेशनशिप फेलियर एक औरत गुजरती है तो उसको क्या करना चाहिए?
<clears throat> That's a great question. It is true, बिल्कुल ये बात सही है कि औरत जब रिलेशनशिप फेलियर से गुजरती है तो वो ज़्यादा टूटती है, वो ज़्यादा महसूस करती है। इसके काफ़ी फैक्टर्स हैं। एक तो ये बात भी बिल्कुल सही है कि औरतें नेचुरली ज़्यादा इमोशनल भी होती हैं। दूसरी इसमें एक बहुत बड़ी चीज़ ये है कि औरत हमारी ख़ास तौर पे इस माशरे की औरत is totally dependent on a man. उसका सर्वाइवल पूरे का पूरा अंडर क्वेश्चन आ जाता है जब उसका हस्बैंड उसको छोड़ है या the man that she was going to be with is no longer going to be with her. तो औरत एक बहुत डीप सर्वाइवल लेवल के ऊपर अफेक्ट होती है। सो, पहली चीज़ इसमें जो मैं अपनी स्टूडेंट्स को भी कहती हूँ, cheating चाहे विक्टिम उसका मर्द हो या औरत हो, इसके बहुत डीप असरात होते हैं। ये बात नहीं है कि सिर्फ औरतें ही बहुत ज़्यादा उसमें तबाह होती हैं, मर्दों के एक्सप्रेस करने का तरीका डिफरेंट होता है। मैंने दोनों को काउंसिल किया हुआ है, सो आई नो कि मर्द भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। सो, जो cheating का विक्टिम होता है उसकी पहली जो सबसे ज़्यादा जो चोट उसको इमोशनल लगती है वो लगती है they start questioning their self worth, because जाहिर है my partner went to somebody else to get their needs met, so I will automatically feel I am not enough. So ये जो I am not enough और I am not worthy जो है, ये एक बहुत गहरा घाव लगता है जिसकी वजह से बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि ये आपके डीप आइडेंटिटी लेवल पे जाके आपको खुद को क्वेश्चन करवाता है। अच्छा, अभी इससे पहले शाह साहब जो एक बात कह रहे थे वो बिल्कुल दुरुस्त है कि जब दिल टूटा हो तो उस वक्त अगर कोई आपको गाइड सही मिल जाए, या आप खुद भी ये कर सकते हैं कि उस टूटे हुए दिल की जर्नी से आप एक्चुअली इश्क हकीकी तक पहुंच सकते हैं। वो कैसे कि हमें ये चीज सिखाई जाती है through our conditioning, through childhood, through parents, that we seek the validation of self worth through other people, right? कि मैं अपनी वैल्यू आपसे पता करूंगी, आप मुझे वैलिडेट कर दें, आप मुझे वैलिडेट कर दें, आप मुझे वैलिडेट कर दें। हमने अपनी सारी वैलिडेशन दूसरों को दी होती है, दूसरों के हाथ में पकड़ाई अपनी सबसे कीमती चीज। जब कोई हमारा दिल तोड़ तोड़ता है, वो एक बेहतरीन टाइम होता है कि हम उस वक्त दोबारा से अपनी इस कंडीशनिंग को क्वेश्चन करें कि ये जो मेरे साथ हुआ है, इतना बड़ा झटका मुझे लगा है क्योंकि मैंने अपनी सबसे कीमती चीज किसी और शख्स के हाथ में पकड़ा दी थी। सो, पहला लेसन तो हमने ये लर्न करना है, इससे पहले कि हम सोचें कि माफ करना है कि नहीं करना है, पहले सबसे पहले तो अपनी उस कीमती चीज को वापस लें। दुनिया में सिर्फ एक ही हस्ती है जो जो हमारी इस इस कीमती चीज की हकदार है, उसको वो संभाल के रख सकते हैं, उसको वो उसके काबिल है, एंड that is अल्लाह ताला। वो जो इंटेंस मोहब्बत है हमारी जिससे सेल्फ वर्थ डिफाइन होती है, वो उसका उसका पासदार सिर्फ एक ही हस्ती है। So it is a great opportunity to first, number one, look at yourself through the eyes of Allah Ta'ala. Don't judge yourself through the eyes of the person who has left you या through the eyes of the people जो अब आपको जज कर रहे हैं। अपने आप को रब की नजर से देखने की कोशिश करें और उसके बाद अपने दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करें ताकि आपको अपनी सेल्फ वर्थ के लिए कभी किसी शख्स का सहारा ना लेना पड़े। आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए और आपके रब से वो आपकी जरूरत पूरी होनी चाहिए। I hope that answers your question.
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू। मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं रेड फ्लैग्स की, ठीक है, if one is going through a relationship, तब तो आपको नहीं पता कि cheating का कोई एलिमेंट हो सकता है या कोई फेलियर हो सकता है या कोई आपके एंड से कोई इशू है या सामने वाले के एंड से इशू है। तो रेड फ्लैग्स कौन से होते हैं जो आप रिलेशनशिप में देखें? What are the dos and don'ts? हम बात करेंगे डोंट्स की कि वो कौन से रेड फ्लैग्स हैं जो खवातीन देखें, जो हर लड़की देखे अगर वो किसी भी सीरियस रिलेशनशिप की तरफ जा रही है और उसको देखकर अवॉइड कर सकती है किसी भी ऐसी, जैसे कहते हैं ना, गार्बेज में गिरने से।
Absolutely, that's another really good question. और इसमें मैं एक चीज ये कहती हूँ कि it is so much better, far easier to change the beginning than to change the ending. कि अगर लड़कियां समझदार हो जाएं और एक जहांदीदा औरत की तरह अपने फ्यूचर के बारे में सोचें, सिर्फ एक फेरी टेल के बारे में नहीं सोचना। एक रोमांस, शादी is not just about romance, romance should be a part of it, but that's not the main thing. बाद में जिंदगी जिन चीजों पे चलती है वो वैल्यूज आपको डिफाइन करनी चाहिए। सो पहले से ही change the beginning so that you can have a good ending, right? So उसमें जो मैं मेन चीज जो कहती हूँ, और वो एक बहुत अनफॉर्चुनेट चीज है क्योंकि इस इस केस में पूरे का पूरा माशरा हमारा आवे का आवा ही हम सब बिगड़े हुए हैं, कि सबसे पहले जो रेड फ्लैग्स हैं, एक चीज समझिए कि cheating किस किस्म की पर्सनैलिटी कर सकती है, और ये लड़के लड़कियों दोनों के लिए। जो शख्स झूठ बोलता है और आम तौर पे बोलता है, आप उसको उससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो चोरी भी कर जाएगा अगर हालात ठीक होंगे। चोरी, cheating is the same thing, वो रिलेशनशिप में भी चोरी कर जाएगा अगर हालात इस तरह के बनेंगे। क्योंकि देखिए Marriage, और खास तौर पे आजकल के जमाने में marriage is going to be a very difficult thing, far more than what maybe we had in our days and maybe what our parents had. So relationship will go through a lot of tests and trials.
Hmm.
Weak personality के लोगों में ये नेचुरल एक अर्ज होगी कि instead of facing the problems and sitting down to resolve conflict and doing the work that the marriage requires, they will seek easy way out, right? कि मैं एक आसान रास्ता ढूंढ के तो मैं उधर से अपनी वैलिडेशन या अपनी एक्साइटमेंट उधर से पूरी कर लूं। सो जो शख्स झूठ बोलता है, मैं अपनी सारी स्टूडेंट्स को कहती हूँ, झूठ बोलने वाले शख्स को अगर आप अवॉइड कर सकते हैं, अभी शादी नहीं हुई, उससे शादी ना करें, क्योंकि जो झूठ बोलता है वो कल को चोरी भी चोरी भी करेगा, वो और चीजें भी करेगा, क्योंकि झूठ आपकी पर्सनैलिटी को, आपके कैरेक्टर को वीक कर देता है। So this would be the first red flag. Another one would be कि अगर जिस तरह कुछ आपके कॉलर्स ने कहा था कि आपको शादी से पहले ही ऐसी हरकत और सकनात नजर आ रही हैं where the person is being less than honest, less than very open, कोई इस तरह के आप उनके अम, अ, हरकतें हैं जिनकी वजह से आपको ट्रस्ट इश्यूज हो रहे हैं, तो this is not a relationship to go into. Maybe maybe if you do the work now, अगर आप कोई काउंसलिंग लेके कपल्स काउंसलिंग करवाते हैं और दोनों ऑनेस्टली कमिटेड हैं, then maybe you have hope. Otherwise run, don't make that mistake.
Ji, thank you so much Iram for joining us. और इन द एंड मैं अपने इन गेस्ट से पूछना चाहूँगी कि इन द वन लाइनर अगर आप एक से दो सेंटेंसेस में हमें बताना चाहें कि what are the dos and don'ts of an ideal relationship, ख़वातीन को कैसे cheating को या रिलेशनशिप फेलियर्स को अवॉइड कर सकती हैं?
ऑलराइट,
Uh, मुझे लगता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है ना वो स्पेस है कि आप किसी भी रिलेशनशिप में हैं उसको स्पेस ज़रूर दें, चाहे आ, उससे, और कम्युनिकेशन गैप, ये दो चीज़ें हैं, अगर ये मेंटेन करते हैं, वो मेल्स हैं या फीमेल्स हैं, पार्टनर्स हैं दोनों, तभी रिलेशनशिप सक्सेसफुल हो सकता है अगर ये दोनों चीज़ें मेंटेन हों।
और मेरा ख्याल ये है कि आपने अपने रिलेशनशिप में कैसे आप हैं, don't compare it with anyone else's, because everyone is in their own boat, they have their own challenges, they are, they are you know trying hard to. Social media पे जो दिखाया जाता है वो ज़रूरी नहीं कि वो उनकी एक्चुअल प्रैक्टिकल लाइफ में भी हो रहा हो। सो प्लीज़ आप अपने रिलेशनशिप को what is within yourself and between the partners, that is more important instead of comparing it, your relationship with anyone else's. तो जस्ट सोशल कंपैरिजन से अपने आप को प्लीज़ दूर रखें।
बिल्कुल ठीक बात की आपने। इरम भी हमारे साथ लाइन में मौजूद है। जी इरम, आप हमें सुन सकती हैं?
Ji, I can hear you.
यस इरम, मुझे ये बताएं, जब मैं बात करती हूँ लिव इन रिलेशनशिप्स की, ठीक है, इंटरनेशनली और वेस्ट में तो इसका कॉन्सेप्ट है, it's very common which is which is fine क्योंकि वो वेस्ट के लिए कल्चर है।
<clears throat>
लेकिन जब हम बात करते हैं एशियन कंट्रीज़ की, स्पेशली Pakistan की, तो यहाँ पे भी वो एक कॉन्सेप्ट आ चुका है, लेकिन है लेकिन आप मुझे बताएं कि जो लिव इन रिलेशनशिप्स यहाँ पर आजकल चल रहे हैं, जाहिर है हाईलाइटेड नहीं है, लेकिन उस हवाले से आप क्या कहेंगे, आपकी क्या राय है?
और तो और इसके साथ साथ मैं ये भी ऐड करूँगी कि जो फीमेल्स हैं वो किस तरह से इफेक्ट होती है जब ये ख़त्म हो जाता है, इससे जब बाहर निकलती हैं।
It's a very देखिए, मैं वेस्ट में ही तीस पैंतीस साल से रह रही हूँ और मैं यहाँ पे <clears throat> जो जो वेस्टर्न फेमिनिस्ट मूवमेंट है, जो उसके side effects, harmful side effects जिनकी प्राइस आज अमेरिका की गोरी औरत या नॉर्थ अमेरिका की गोरी औरत पे कर रही है, उनके ऊपर भी बात करती हूँ। देखें, <clears throat> इमोशनल इंटेलिजेंस की अभी शो के शुरू में बात हुई थी। Emotional, with all due respect I would disagree with Shah साहब के इमोशनल इंटेलिजेंस का करिकुलम जो है वो वेस्टर्न किसी किताब से आया है। इमोशनल इंटेलिजेंस का बेहतरीन curriculum is in the Quran, it's Islam. Islam actually आपको इमोशनल इंटेलिजेंस सिखाती है। तो अल्लाह ताला ने जो कि मैन्युफैक्चरर हैं हमारे, उन्होंने हमें बता दिया कि सुकून किस चीज में, एक शादी में, एक निकाह में अल्लाह की बरकत शामिल हो जाती है और जो बेहतरीन लेवल ऑफ सुकून है जिसको सकीना कहा गया है, वो आपको उस रिलेशनशिप में मिलता है। अब हम अपनी मॉडर्नाइजेशन के नाम पे टक्कर ले रहे हैं नेचर से, अल्लाह से, तो फिर यही होगा जो जो हो रहा है अब। So talking about live in relationships, मैं अपनी स्टूडेंट्स को, अपनी बच्चियों को, सबको यही एक बात कहती हूँ कि ये दिस इज बेस्ड, आपकी ऑडियंस में भी आपके स्टूडियो में साइकोलॉजिस्ट भी हैं, and I would love to hear her comment कि we know psychologically that <clears throat> the most precious thing for a man to give to a woman is his commitment. जब एक मर्द असल में वाकई में किसी औरत से मोहब्बत करता है तो वो उसको अपनाना चाहता है, चाहे वो दुनिया का कोई भी मर्द हो। वो उसकी टेक केयर करना चाहता है, वो उसका प्रोटेक्टर बनना चाहता है, वो उसका प्रोवाइडर बनना चाहता है। ये अल्लाह ताला ने जिबिल्लत में डाल दिया मर्द की। और औरत की जो सबसे प्रेशियस चीज है वो है उसका दिल, जिसके साथ आप उसके जिस्म को भी अब ऐड कर लें, क्योंकि औरत जब अपना जिस्म देती है तो वो एक्चुअली दिल भी देती है। अब मैं अपनी सारी स्टूडेंट्स को, बच्चियों को यही कहती हूँ कि बेटा, मर्द के खूबसूरत लफ्जों पे कभी मत जाना, वो सिर्फ लफ्ज है। औरत तो जब लफ्ज बोलती है वो आमतौर पे she means them, but not man necessarily. मर्द को अपनी सबसे कीमती चीज सिर्फ तब देना जब वो पहले तुम्हें अपनी सबसे कीमती चीज दे चुके दे चुका हो, which is his commitment. Commitment चार दीवारी में छुप के नहीं की जाती है, कमिटमेंट दुनिया के सामने की जाती है कि ये मेरी बीवी है, now I am her protector and I am her guardian. जब तक मर्द इस चीज पे राजी ना हो, do not give your most precious thing. इसमें Bushra, the sad thing is कि हमारी चूंकि औरतें इतनी ऑप्रेस हुई हैं, इस्लाम ने औरत को आके उस लेवल पे बिठाया कि उससे पहले आ, इंसानी हिस्ट्री में औरत कभी उस लेवल पे नहीं बैठी थी। इस्लाम ने औरत को उसकी सही जगह पे बिठाया, बताया गया कि तुम अपनी वैल्यू को समझो।
राइट,
अगर हमारी बच्चियां आज भी ये बात समझ जाएं कि वो कितनी वैल्यूबल हैं और कितनी प्रेशियस हैं और अल्लाह ने उनको कितना पावरफुल बनाया है, तो उसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी औरत अपने आप को इतना सस्ता कर देगी कि वो किसी शख्स की कमिटमेंट के बगैर उसके साथ एक लिव इन रिलेशनशिप में जा रही है। On what hopes? The hopes are he will marry me. Actually you doing the opposite. जिस जिस चीज के लिए, जिस औरत को पाने के लिए मर्द ने तगोदौ नहीं की, उस औरत में उसका इंटरेस्ट ही नहीं रहता। वो वैल्यू उसी औरत की करता है जिसको पाने के लिए उसने कोई तगोदौ की होती है। ये भी साइकोलॉजी है, we understand it. So अल्लाह ने हमें पहले चूंकि बता दी थी हमारे दीन की किताब में, उसको हमने पढ़ना नहीं, उसको हम दकियानूसी कह देते हैं। But latest cutting edge science is is proving all of this. So so if I am sorry, go ahead.
Right right, बिल्कुल ठीक बात की आपने, थैंक यू इरम। मुझे ये भी बताएं इसके साथ साथ लिव इन रिलेशनशिप की ही मैं बात करती हूँ कि जब वो एंड हो जाता है तो सबसे ज़्यादा जो मेंटली और फिजिकली इमोशनली इफेक्ट होती है वो होती हैं औरतें, लड़कियाँ, ख़वातीन। मर्दों पर इतना फ़र्क नहीं पड़ता, मर्दों को भी शायद इतना फील नहीं होता, लेकिन औरतें क्या करें जब वो लिव इन रिलेशनशिप से निकलती हैं, ख़त्म हो जाता है, तो क्या हो सकता है?
देखिए, वही इमोशनल तो उसका डैमेज वही होता है जिस तरह से आपकी कोई Marriage की डिवोर्स हो या कोई और ब्रेकअप हो। You know, just because it was not maybe sanctified as marriage doesn't mean that she's not going to be as destroyed as she would be if she had gone through a divorce. So uh, what I would say to such a girl, such a woman is, first of all, okay, do not measure your self-worth because of the breakup. अपने आप को उस उस इवेंट से डिफाइन मत करें। You know, what happened to you does not define who you are or who you will be in the future. So सबसे पहले तो ये समझें कि जिसके साथ ये रिलेशनशिप थी uh, वो शायद आपके लिए बेस्ट मैच था ही नहीं, और अल्लाह ने इस इस इवेंट के थ्रू आपको कुछ सिखा रहे हैं अल्लाह ताला। फर्स्ट लेसन तो ये है कि अपनी सेल्फ वर्थ को समझें, अपनी डिग्निटी को समझें। और एक चीज हो गई, वो गलती हुई, जो भी हुई, इट्स ओके, हो जाती है, गलतियां सबसे होती हैं। So move on and start doing things that will help to boost your self worth. अपनी जो आपकी अपनी जो शख्सियत की जो आइडेंटिटी है उसको उन चीजों में तलाश करें जो फॉर एग्जांपल आपका स्किल सेट हो। Maybe you are very good at your career, you know, find something else that makes you feel good about yourself, and then sit down and write down a list of things. What were the things that were not the best match, जो कि आप सिर्फ चला रही थी because आप रिलेशनशिप चलाना चाहती थी, ताकि आप दोबारा वो गलती ना करें, राइट? और उसके बाद अपनी उस लिस्ट में वो भी चीजें लिखें कि आगे जाके मैं क्या करना चाहती हूँ। What kind of partner do I really deserve? What kind of partner is going to make me happy?
वो आप एक लिस्ट बना के रखें। मैं अपनी स्टूडेंट्स को जो जिनकी शादी नहीं हुई हुई या जो दोबारा शादी करना चाहती हैं, this is one of the most important things I tell them, make a list of things, the values that you want to see in your partner. Because जब अट्रैक्शन होती है, जब कोई नजर आता है तो अट्रैक्शन दिमाग की यू नो घुमा देती है, <clears throat> हमारे थोड़े होश गुम हो जाते हैं, उस वक्त सोचने समझने की सलाहियत नहीं रहती, मत मारी जाती है। तो वो लिस्ट अगर आपने पहले से बना के रखी हुई है कि these are my non negotiables, ये अगर किसी शख्स में नहीं होगी तो मैंने आगे नहीं बढ़ना, राइट? सो you should.
जी इरम, यहाँ पे हमारे साथ एक कॉलर हैं तो हम कॉलर ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। मेरा नाम सना है और इस्लामाबाद से मैं बात कर रही हूँ। मेरा सवाल ये है कि ए, अ, मेरी एक फ्रेंड है और उसको किसी लड़के ने प्रपोज किया और उसके बाद उसने वादा किया कि वो अपने पेरेंट्स से भी बात करेगा और सब अपनी फैमिली से भी इंट्रोड्यूस कराएगा, लेकिन उस लड़की को पहले लिव इन रिलेशनशिप में थोड़ा टाइम चाहिए।
जी सना।
तो जब वो रिलेशनशिप में आ गई, लिव इन रिलेशनशिप में भी रहने लगी, लेकिन बाद में उस लड़के ने टाल मटोल करना शुरू कर दिया और उसने कहा कि नहीं मेरे पेरेंट्स नहीं मान रहे, मेरे घर में मसले मसाइल हैं। तो इस हवाले से मैं पूछना चाह रही हूँ कि फिर लड़की इसको किस तरह से कॉप अप करे?
जी।
क्वेश्चन ये है कि अगर वो लड़का कमिटमेंट शो नहीं करता तो फिर लड़की को क्या करना चाहिए? Is that the question?
yes,
Yes. So देखिए, अब um, जो हम्म हम्म
She went into a live relationship for commitment, लेकिन लेटर ऑन लड़के ने अभी कहा है कि उसके पेरेंट्स नहीं मान सकते, तो अब लड़की को क्या
हम्म
रिफ्यूज़ कर दिया।
करना चाहिए?
लड़की को क्या करना चाहिए?
हम्म।
देखिए, इसमें काफ़ी सारे आंसर्स तो जो थे, जो अभी मिस इरम भी बात कर रही थी, उसमें आंसर्स मौजूद हैं कि आपकी जो सेल्फ वर्थ है वो आपने डिटर्मिन कैसे की हुई है। कि अगर आप ये समझते हैं कि अगर आप अपने आप को वैल्यू नहीं दे रहे तो आई एम सॉरी, आउटसाइडर्स भी वैल्यू नहीं देंगे। अगर आप अपने आप को रिस्पेक्ट एंड वैल्यू दे रहे हैं तो जो इर्द गिर्द के लोग होते हैं ना, वो चीज़ वो ये चीज़ लर्न करते हैं कि ये चूँकि अपने आप को वैल्यू देती है या ये अपने आप को रिस्पेक्ट देती है तो इसीलिए मुझे भी इसकी वैल्यू करनी है और मुझे भी इसको रिस्पेक्ट देनी है। अगर आप अपने आप को एक सर्टन स्टैंडर्ड से नीचे ले आते हैं, आ, जैसे एक इस्लामिकली एंड एथिकली या मॉरली स्पीकिंग, अगर हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें कुछ डूज एंड डोंट्स ऑलरेडी पता है, ये डूज एंड डोंट्स कैसे फॉर्मुलेट होते हैं over a period of time, ये आपकी इन्फेंसी से स्टार्ट होकर आपके अडल्टहुड एंड ओल्डर अडल्टहुड तक जाते हैं। इसमें आपकी पेरेंटिंग का भी रोल होता है, इसमें आपके जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, चाहे वो एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, उनका भी रोल होता है। तो आपकी सेल्फ वर्थ या आपकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, ये सब चीज़ें फॉर्मुलेट करती हैं होती हैं over a period of time. मेरी पेरेंट्स से भी ये गुजारिश है कि आप अपने बच्चों की जो नीड्स हैं और बच्चों, क्योंकि आप पेरेंट बनते हैं उस सारे प्रोसीजर से गुजर के अगर हम प्यूबर्टी की बात करते हैं तो एक लड़का और लड़की जो प्यूबर्टी में चैलेंजेस फेस करते हैं वो पेरेंट्स को अंडरस्टैंड करने चाहिए, बिकॉज उन्होंने भी उन चैलेंजेस को फेस किया होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब पेरेंट उस स्टेज पे आता है, अ, जिसमें उसका एक जनरेशन गैप होता है विद, विद द चाइल्ड, उसको ये लगता है कि मैं तो इसी स्टेज पे था पेरेंट और मुझे इस इन चैलेंजेस को समझने की ज़रूरत नहीं है। वाई दिस चाइल्ड या वाई दिस, अ, जो मेरा बच्चा है ये क्यों नहीं समझ पा रहा, इसको क्यों नहीं, अ, आ रही ये बात समझ। तो पेरेंट्स से भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने बच्चों की नीड्स को, उनकी, अ, लाइक्स को, डिसलाइक्स को ज़रूर, क्योंकि ये जो इनफिडिलिटी की अभी हम बात कर रहे हैं और cheating की हम ये बात कर रहे हैं, बहुत सारे सिनारियोज़, अ, मैंने ये भी देखे हैं कि वो उन सिनारियोज़ में भी होता है जहाँ ज़बरदस्ती की शादियाँ कर दी जाती हैं। अ, हर, अ, बच्चे या चाहे वो औरत है चाहे वो मर्द है, उसने अपना एक, अ, यू नो एक लाइक, अ, मतलब उसने क्या अपना एक आइडियल बनाया हुआ है, आपको पता होना चाहिए एज अ पेरेंट। ये तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी बेटी से पूछा था, अ, उससे मतलब उसकी इजाज़त, उससे उसकी कंसर्न, उसके उस पूछा था।
बिल्कुल ठीक बात, आपने बहुत प्यारी बात कर दी।
तो हम क्यों नहीं पूछ सकते अपने बच्चों से?
हाँ जी, नहीं नहीं, बिल्कुल सही।
मतलब ये उनका, ये उनकी, अ, राइट है।
हम्म। नहीं नहीं, आपने बिल्कुल प्यारी बात की है, थैंक यू हिदिया। आपने हिद- हिदनिया बहुत प्यारी बात की आपने, और ये बिल्कुल राइट है कि पूछा जाए, मर्जी पूछी जाए, रजामंदी ज़रूर पूछी जाए। आप इस हवाले से क्या कहेंगे जो कॉलर ने बात की थी?
आ, मेरा ये ख्याल बिल्कुल कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए। Again I agree with you, parents और बच्चों का। और अगर कहीं पे उस लड़की को ऐसा फील हो रहा है कि अब चीज़ें ख़राब हो रही हैं और वो उसकी कोई स्टैंडिंग नहीं रही, क्योंकि वो ज़ाहिर बात है इस रिलेशनशिप को उसने पेरेंट्स से भी छुपाया हुआ है, दोस्तों से भी प्रॉब्ली छुपाया हुआ है, लोगों से भी, उसको अब एक रेड लाइन वो कहते हैं ना लगा देनी चाहिए कि अब दिस इज़ इट. आगे जो भी होगा वो उसको मैनेज करेगी और उसके घर वाले उसका सपोर्ट करें, उसका फ्रेंड सर्कल उसको सपोर्ट करें। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अब इस रिलेशनशिप को जहाँ पे आ, सिर्फ यूज़ अब्यूज़ वाला सिलसिला शुरू हो जाए तो वहाँ पे उसको फौरी तौर पे एंड कर देना चाहिए।
प्लस क्योंकि देखिए ना हमारी, अ, जो बायोलॉजी है, जो हमारी फिजियोलॉजी है, उसमें कुछ चीज़ें हैं जो उस, जिन्होंने अपने टाइम पे होना है।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank
ये जो लाइकनेस होती है, अट्रैक्शन होती है, ये, ये नेचुरल प्रोसेस है, ये कंडेम नहीं आप कर सकते, ये रोक नहीं सकते।
right, you right,
इसीलिए आपको इस्लाम कहता है कि आपने एक सर्टन एज पे इनकी कर देनी चाहिए शादी।
you you absolutely right. मैं चाहूँगी कि इरम से भी हम इसका सवाल, इस सवाल का जवाब लीजिए। इरम, जो कॉलर ने बात की थी, अ, लड़की पूछ रही थी कि ऑब्वियसली अब उसको क्या करना चाहिए, she is even through the live in relationship as well and didn't find any clue in the end as well from the man.
थोड़ी मैं थोड़ी ब्लंट हूँ इसमें, आई एम सॉरी, मैं थोड़ी ब्लंट हूँ।
Please please continue.
तो मैं ये कहूंगी कि बेटा या ये लड़का झूठ बोल रहा है आपके साथ या ये लड़का कमजोर है, इन दोनों में से एक चीज है। अगर कमजोर है तो भी आपके लिए he is not a good fit, because मर्द की डेफिनेशन होती है स्ट्रांग। जो मर्द आपके साथ की हुई कमिटमेंट को, अपने पेरेंट्स को राजी नहीं कर पा रहा, जो भी उसकी एक्सक्यूसेस है, एक्सक्यूसेस देते हुए बंदे को हम मर्द नहीं कहते। सो, दोनों केसेस में बेटा रन। अभी आप यंग हो, अभी आपकी उम्र छोटी है, आई नो इस वक्त बहुत तकलीफ महसूस हो रही होगी, छह महीने के लिए रो लो, कोई बात नहीं, ठीक हो जाओगी, सारी उम्र मत रोना। So run in the opposite direction. That's, that's the advice I would give to, if it was my daughter, I would say this.
ठीक है, थैंक यू। इरम, मुझे ये बताएं, जब हम बात करते हैं उन मंगनियों की जो कि बचपन से तय की जाती है कज़न्स की आपस में, ख़ानदान वाले तय कर देते हैं, पता होता है कज़न्स को कि हमारी एक दूसरे से मंगनी हुई भी है और जब हम लोग बालिग हो जाएंगे तो ज़्यादा शादी की तरफ चले जाएंगे, लेकिन वो मंगनियाँ टूट जाती हैं।
Mm-hmm.
और जो बहुत लॉन्ग टर्म मंगनियाँ वैसे चल रही होती हैं आउटसाइडर या फैमिली से बाहर के ख़ानदानों की, वो भी अगर टूट जाती हैं तो जो सोशली और रिलेटिव्स का जो एक होता है प्रेशर, जो बातें होती हैं, जो उनका फीडबैक आ रहा होता है, नेगेटिव ट्रोलिंग जो चल रही होती है, वो कितना असरअंदाज करती है लड़की की ज़िंदगी में, इसके हवाले से बताइए, और उसको वो कैसे ओवरकम कर सकते हैं ये भी साथ बताइए।
This is a really good question और ये बहुत प्रेवलेंट है चीज़ कि ख़ानदान वाले इतना ज़्यादा तंग करते हैं लड़कियों को कि वो उनका जीना दूभर कर देते हैं।
हम्म।
मेरी ऐसी बहुत सी स्टूडेंट्स हैं, यंग लड़कियां हैं, करियर्स को परसू कर रही हैं और ख़ानदान वाले जीने नहीं दे रहे कि शादी कब करोगी, शादी क्यों नहीं हो रही। सो नंबर वन बात तो ये है कि अ, अभी पहले ये मेंशन हुआ था कि breakup takes, healing takes about 18 months or so, and I would respectfully disagree with that because young age में जब हमें इस तरह का ट्रॉमा फेस करना पड़ता है, that trauma can stay with you for decades. I worked with a gentleman not too long ago, क्योंकि लड़कों की भी जब मंगनियां टूटती हैं वो भी ट्रॉमेटाइज होते हैं। सो वो मिलिट्री में थे, वेरी स्टोइक जेंटलमैन, बड़े सीरियस किस्म के, और uh, उनकी मैंने जब ये कर रही थी, I was doing trauma healing and I asked him, something happened to you at the age of 23 where you felt very humiliated and ashamed. और वो ट्रॉमा अभी भी उनके अंदर था, उनकी बॉडी में स्टोर था। And he suddenly started crying and then it turned out कि उनकी मंगनी टूटी थी, जो, जो उनकी बचपन की पसंद थी, बचपन की मंगनी उस एज में टूट गई थी because she liked somebody else. And so now even in his 40s, he was carrying that trauma in him. So trauma healing is another subject. We all need to understand कि जो बचपन के और young age के जो traumas होते हैं, they dictate our lives even into well into our, into our 40s, 50s, 60s. And until we understand and heal that trauma, we're not going to act better.
तो एक तो ये चीज़ है। सो, अब अगर फर्ज करें किसी की मंगनी टूट गई, अब वो लड़की हो या लड़का हो, it's going to be really traumatizing. फिर से वही बात कि आप अपनी सेल्फ वर्थ क्वेश्चन करने लग जाते हैं। और मजे की बात यह कि कई दफा मे बी पसंद भी इतनी नहीं है, लेकिन द फैक्ट कि दूसरे बंदे ने मंगनी तोड़ी तो it feels like rejection to the person. तो इसमें एक दो चीजें हैं। देखिए, what I teach, another thing I teach Bushra, is that if you can change your thinking, you can change your life. हमारे साथ कोई इवेंट होता है, ठीक है, उस इवेंट के साथ हम एक मीनिंग अटैच करते हैं, वो मीनिंग हमारी स्टोरी बन जाता है।
राइट,
सो, अब अगर ये इवेंट है, मंगनी टूट गई, ये एक इवेंट है, अब इसके साथ डिफरेंट मीनिंग्स अटैच कर लिए कि that means I am not beautiful enough, I am not good enough, I am not lovable, I am not worthy, ये सारी हमने स्टोरीज अटैच कर ली। इवेंट हमें इतनी तकलीफ नहीं देता, ये स्टोरीज हमें तकलीफ देती हैं और ये स्टोरीज फिर हम अपने साथ लेके आगे भी चलते रहते हैं। अगली रिलेशनशिप में भी ये तमाम बैगेज हमने कंधों पे उठाया होता है और वो हम उस रिलेशनशिप में आ, लेके आ जाते हैं और हम इसी तरह कंटिन्यू करते रहते हैं। So the first thing we need to do is sit down. अगर किसी की मंगनी टूटी है, ब्रेकअप हुआ है, कुछ भी हुआ है, sit down and make a list, लिखें बैठ के कि what does this mean for me, इसका मतलब क्या है मेरे दिमाग में, इस चीज का मतलब क्या है कि मैं मैं बुरी इंसान हूँ या मैं बुरा इंसान हूँ, मैं खूबसूरत हूँ, जो भी है, आपकी जो पूरी लिस्ट है वो लिखें। और फिर एक एक करके, जो मैं अपने स्टूडेंट्स को सिखाती हूँ कि एक एक करके उस स्टोरी को बिल्कुल बदलें, ठीक है। फर्ज करें पहली आपने जो लाइन लिखी है वो ये है कि I am not good enough, okay. अब मैं इस लाइन को आपने बिल्कुल ऑपोजिट बदल देना है कि I am good enough, I am wonderful. अपनी जिंदगी में देखें वो कौन से लोग हैं जिनके लिए आप गुड इनफ हैं, जिनके लिए आप वंडरफुल हैं, क्योंकि ये दिमाग, आपका दिमाग आपको एक स्टोरी बता रहा है। आप इसी दिमाग में अगर स्टोरी को चेंज कर लेंगे तो वो जो तकलीफ है वो आपकी 80 टू 90% कम होना शुरू हो जाएगी। So again make a list, ताकि आप वो लिखें कि वो कौन सी स्टोरीज हैं जो आपको तकलीफ दे रही हैं, क्योंकि ये आपके दिमाग में है सब कुछ।
राइट। हम्म
दूसरी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि we are miserable when we are not accepting reality, when we are fighting reality. So मेरी मंगनी टूट गई, अब मैं अपने आप से कह रही हूँ मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। द फैक्ट इज ऐसा ही होना चाहिए।
हम्म
क्यों? क्यों? क्योंकि हो गया, चूंकि हो चुका है तो ऐसा ही होना चाहिए था, उसकी मर्जी यही थी। तो रब की मर्जी से जब तक फाइट करेंगे तकलीफ में रहेंगे। अगर उसी मोमेंट में ये कह दें कि यार अब तेरी मर्जी है, अब तू मुझे इस पे सब्र दे दे, मैं तेरी रजा के आगे सर झुकाती हूँ।
बिल्कुल ठीक बात, बिल्कुल ठीक बात।
आप यकीन करें।
बिल्कुल, बहुत प्यारी बात की आपने इरम कि हमें अपने अपना राब्ता अल्लाह से भी बिल्कुल रखना चाहिए और एक प्योरली कनेक्शन जो है, एक प्योर कनेक्शन जो है वो आपको हमेशा फ़ायदेमंद रखता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका Iram, such a nice comment. जी आप बताइए, आप इस पे क्या कमेंट करें?
My pleasure.
Before we wrap up the session we would like to precise it off.
ji ji <laughs> this is very unfortunate जो हमारी सोसाइटी का माइंडसेट है एंड मिस इरम ने बहुत ज़बरदस्त तरीके से सारी बात समझाई और सारा कुछ किया and definitely I will agree कि एक्सेप्टेंस इज़ द की। आपके साथ जो भी लाइफ में हो गया है उसको अब आगे मूव ऑन होना बहुत ज़रूरी है, उसको एक्सेप्ट करें, उसको मूव ऑन करें और अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखें, आप जो भी आगे चीज़ें लेके चल रहे हैं।
बहुत शुक्रिया। जी जी,
साइकोलॉजी में हम यही कहते हैं कि एक इवेंट होता है लेकिन दो लोग उस इवेंट को डिफरेंट रिएक्शंस क्यों देते हैं, ठीक है।
या या राइट,
अगर दो बच्चे बैठे हैं, ट्विन ब्रदर्स हैं और वो समंदर पे गए हैं और एक बच्चा डर रहा है समंदर में जाने से और एक बच्चा जो है वो इंजॉय कर रहा है, तो आप देखें इनका तो जेनेटिक मेकअप भी ऑलमोस्ट सेम है because they're twins. What is the thing which is changing the reactions? It's the thought process. आपका सोच जो है that is the only thing which is in your control. दुनिया में और कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं पिकनिक में जाना चाहती हूँ और बाहर बारिश हो जाती है तो बारिश को कंट्रोल नहीं मैं कर सकती। हाँ, ये ज़रूर सोचती हूँ कि चलो आज नहीं तो मैं कल चली जाऊँगी, I will have fun tomorrow. तो थॉट ऐसी है कि जिसको आपने चेंज करना है, जिससे आपके रिएक्शंस भी बदल जाएंगे।
हाँ बिल्कुल, और पॉजिटिव सोचना है, जैसा गुमान करेंगे आपको इर्द गिर्द का माहौल और अपने अंदर भी वैसे ही एलिमेंट्स नज़र आएंगे। सो पॉजिटिव सोचें और जो भी आपकी लाइफ में फेस चल रहा है, जो भी एक्सपीरियंस चल रहे हैं, उसे सीखें, आगे की तरफ निकले, मूव ऑन और बाकी दूसरों की भी काउंसलिंग करें बेहतरीन तरीके से if you have gone through such phase. Thank you for all the callers जिन्होंने हमारा लाइव प्रोग्राम सबा सहेली का आज देखा, meri saheli का देखा और तो और अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर किए। हमारी भरपूर कोशिश थी राबिया कि हम लोग मसाइल का हल निकालें, जो कि हमने किया भी, और उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप लोग को इससे फ़ायदा होगा। इसके साथ साथ जो हमारे आज के स्पेशल गेस्ट थे doctor Shabana Mufti, life coach trainer, Iram Saeed, life coach trainer from US, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। उसके साथ साथ हमें Qasim Ali Shah, public motivational speaker ने भी हमें ज्वाइन किया। थैंक यू सर आपके लिए भी। और तो और साबका chief justice Lahore high court mister Anwar ul Haq ने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। उसके साथ साथ साइकोलॉजिस्ट हिदनिया इकबाल, हुमा जी, हुमा जी ने भी हमें ज्वाइन किया, आमना आफ्ताब ने भी हमें ज्वाइन किया।
आमना आफ्ताब।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। Thank you for coming to meri saheli today and being part of the show and casting light on such important topic कि फेलियर जो है रिलेशनशिप्स में और जो cheating का एलिमेंट भी कहीं पे घुस जाता है, उससे कैसे निकला जाए, बचा जाए, ओवरकम किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। हम सहेलियाँ फिर से मिलेंगी कल एक स्पेशल टॉपिक के साथ, लेकिन उसके लिए स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।